Hello hello one two four one two four. Hello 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 one two four one two four. Hello hello hello, done. Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया, मैं भी यहाँ पर मौज में। सबसे पहले तो ये बताइए कौन-कौन बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक पीछे के सेशंस के सारे क्वेश्चन कर लिए हैं? अभी तक हम कर चुके हैं cost sheet, direct expense, ABC, service, process, budget, standard और मार्जिनल। ये चैप्टर हमारे कंप्लीट हो गए हैं। इनके क्वेश्चन किस किस बच्चे ने कंप्लीट कर लिए हैं? गुड इवनिंग सभी को। आज सुबह मेरे को थोड़ा सा ठंड गर्म की वजह से वायरल लग रहा था, तो सुबह वाला सेशन कैंसिल कर दिया था हमने, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, कल सुबह वाले सेशन में पूरा हमारा दी एंड हो जाएगा। बच्चे कह रहे हैं वासुदेव ने सारे क्वेश्चन कर लिए हैं, ब्रह्मेंद्र ने पूरे कर लिए हैं, युवराज ने पूरे कर लिए हैं, रिया ने पूरे कर लिए हैं, जसकीरत ने पूरे कर लिए हैं, बहुत बढ़िया, अंकित ने पूरे कर लिए हैं, वैष्णवी ने पूरे कर लिए हैं, तुषार ने पूरे कर लिए हैं, मनोज ने पूरे कर लिए हैं, एक्सेप्ट सर्विस COSTING, कृतिका कर चुकी हैं, कुणाल कर चुके हैं, कोनक कर चुके हैं, कुलदीप ने पूरे कर लिए हैं, ध्रुव का बस प्रोसेस रह गया है, बाकी हो गया है, स्वप्निल ने पहला लेक्चर है इनका, अंशुर ने पूरे कर लिए हैं, कृतिका ने पूरे कर लिए हैं, कुशाल ने पूरे कर लिए हैं, कृति ने पूरे कर लिए हैं, बहुत बढ़िया। मतलब सारे बच्चे ऑलमोस्ट क्वेश्चन करके बैठे हुए हैं, बहुत बढ़िया। तो क्वेश्चन करने के बाद आपको ये लग रहा होगा, मैं आपको बता दूं अभी तक आपका जितना हुआ है 70 मार्क्स के अप्रोक्स का आप कवर कर चुके हैं, मतलब जितना करा है इसमें से 70 मार्क्स का न्यूमेरिकल बनता है। अब हमारे पास 30 नंबर के न्यूमेरिकल का कंटेंट बचा है, जिसमें से 20 नंबर का हम आज करेंगे और 10 नंबर का हमारा कल हो जाएगा। <clears throat> तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं मटेरियल कॉस्ट, एम्प्लॉय कॉस्ट और ओवरहेड कॉस्ट। तो मटेरियल कॉस्ट से 5 टू 10 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, लेकिन इसमें वैरायटी ऑफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं। एम्प्लॉय कॉस्ट में सिर्फ 2 ही वैरायटी आती हैं और 5 नंबर के अप्रोक्स की वेटेज रहेगी। ओवरहेड भी मतलब उसमें वैरायटी ज़्यादा है, लेकिन उससे भी 5 से 10 नंबर का क्वेश्चन आपका बना रहेगा। तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं मटेरियल कॉस्ट डायरेक्टली। आ जाइए। मटेरियल कॉस्ट चैप्टर नंबर 1 था हमारा, हम अलग सीक्वेंस में चले थे, पहले हमने बड़े चैप्टर करे थे, फिर छोटे चैप्टर छोड़े थे। देखिए मटेरियल कॉस्ट के अंदर हमारे पास एक कंसेप्ट चलता है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बेसिकली क्या है, जो भी कंपनी होती है उसे पूरे साल सप्लायर से सामान मंगवाना होता है, ठीक है जी। तो सप्लायर से हमें सामान मंगवाना है, ये सामान इसके बाद कंपनी के स्टोर में रखा रहता है और स्टोर से फिर ये फैक्ट्री में जाता है कंजम्पशन के लिए, वहां से फिर फिनिश गुड्स बनता है।
तो हमारे पास ईओक्यू कंसेप्ट है कि सप्लायर से कितनी क्वांटिटी मंगवानी चाहिए। तो जब कंपनी सप्लायर से सामान मंगवाती है तो सामान मंगवाने की कॉस्ट को बोलते हैं ऑर्डरिंग कॉस्ट, कि आप जो सामान मंगवा रहे हैं उसका कितना खर्चा आएगा। तो जैसे ट्रक की लोडिंग है, ट्रांजिट इंश्योरेंस है, टोल टैक्स है, ये सारी चीज़ें इसमें कवर हो जाती हैं। इसके बाद में दूसरा खर्चा आता है जब आप स्टोर में रखते हैं तो एक तो स्टोरेज कॉस्ट लग जाती है, स्टोर में रखने का खर्चा, प्लस जितना सामान आप रखते हैं अगर वही पैसा बैंक में रखते तो इंटरेस्ट की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लग जाती है, कि यही पैसा अगर हम बैंक में रखते तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लग जाती। तो इसे हम लोग बोलते हैं कैरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट। अब हमारे सामने सिनेरियो क्या आता है कि अगर हम देखें ऑर्डर साइज के हिसाब से, तो ऑर्डर साइज के हिसाब से जितनी ज्यादा बड़ा आपका ऑर्डर होगा, स्टोर उतना बड़ा चाहिए, आपका पैसा उतना ज्यादा ब्लॉक होगा, तो आपकी इंटरेस्ट की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी उतनी ज्यादा लगेगी। तो जैसे जैसे ऑर्डर साइज बढ़ता जाता है वैसे वैसे कैरिंग कॉस्ट बढ़ती जाती है। तो कैरिंग कॉस्ट की डायरेक्ट रिलेशनशिप है ऑर्डर साइज के साथ। ओके, और ऑर्डरिंग कॉस्ट की इनवर्स रिलेशनशिप है। ऑर्डरिंग कॉस्ट का क्या है, आपने अगर बड़ा ऑर्डर दिया तो ट्रक एक बार में आकर सामान दे गया, मान लो पूरे साल का एक ही बार में आपने ऑर्डर दे दिया तो पूरा सामान एक बार में आपके पास आ गया, एक ही बार का खर्चा लगा। अगर आपने साल में दो ऑर्डर दिए, यानी ऑर्डर साइज आपका छोटा है, तो दो बार ट्रक बुलवाना पड़ेगा, और ऑर्डर साइज छोटा है तो चार बार, पांच बार, जितना ऑर्डर साइज छोटा करते जाओगे नंबर ऑफ ऑर्डर्स उतने बढ़ते जाएंगे। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट का इनवर्स रिलेशनशिप चलता है ऑर्डर साइज के साथ। तो जैसे जैसे ऑर्डर साइज आपका बड़ा होता जाएगा वैसे वैसे ये खर्चा कम होता जाएगा, ऑर्डरिंग कॉस्ट। इन दोनों कॉस्ट को जोड़कर हमारे पास आती है टोटल कॉस्ट। इस टोटल कॉस्ट में ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट का टोटल होता है। तो यहां पर जब भी दो चीजों का, दो वेरिएबल्स का इनवर्स रिलेशनशिप हो, तो वो जहां पर इंटरसेक्ट करती हैं वो हमारा ऑप्टिमम पॉइंट होता है, बेस्ट पॉइंट होता है। जैसे आपको ध्यान होगा डिमांड और सप्लाई में क्या होता है, डिमांड और सप्लाई जहां एक दूसरे को इनवर्स, जहां पर इंटरसेक्ट करती हैं, दोनों का इनवर्स रिलेशन होता है। जितनी ज्यादा डिमांड, प्राइस उस हिसाब से, डिमांड के हिसाब से प्राइस बढ़ता जाता है, और सप्लाई जितनी ज्यादा होती है प्राइस उतना कम होता चला जाता है। तो जहां दोनों इंटरसेक्ट करते हैं डिमांड सप्लाई, वहीं पर प्राइस सेट हो जाते हैं। सेम टू सेम इसमें भी यहां पर जहां इंटरसेक्ट करेंगे उस ऑर्डर साइज को हम बोलते हैं इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, यानी ये ऑर्डर क्वांटिटी हमारे लिए सबसे सस्ती है। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी पर कैरिंग कॉस्ट और ऑर्डरिंग कॉस्ट एक दूसरे के बराबर होती हैं, दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं। तो एक पॉइंट हमारे पास चलेगा इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, इसके अंदर सिंपल सा रहता है। एक पॉइंट है रीऑर्डर क्वांटिटी। रीऑर्डर क्वांटिटी का मतलब है कोई भी ऑर्डर साइज जो कंपनी रिपीट करती है, तो कोई भी ऑर्डर साइज आरओक्यू है। इसके बाद में ऑर्डरिंग कॉस्ट का मतलब, ऑर्डरिंग कॉस्ट का मतलब है पूरे साल की ऑर्डरिंग कॉस्ट कितनी आएगी। तो इसमें हम सबसे पहले निकालते हैं number of orders. Number of order के लिए हम लेते हैं A divided by R O Q. A का मतलब है annual requirement of raw material, आपको पूरे साल में रॉ मटेरियल कितना परचेज करना है, जैसे मान लो हमें वन लाख किलोग्राम परचेज करना है पूरे साल में, ओके, और आपका ऑर्डर साइज आर ओ क्यू है टेन थाउजेंड, तो बताइए नंबर ऑफ ऑर्डर्स कितने हो गए, नंबर ऑफ ऑर्डर हो गए टेन। तो A divided by R O Q number of orders को रिप्रेजेंट करता है, टेन ऑर्डर्स हो गए हमारे पास। एक ऑर्डर का खर्चा मान लो एक हजार रुपये है, तो हमारे पास टोटल हो गया ten thousand rupees ordering cost, कि पूरे साल की कॉस्ट टेन थाउजेंड आएगी अगर एक लाख किलोग्राम की रिक्वायरमेंट है और दस दस हजार किलो करके हम मंगवाते हैं। तो A divide by R O Q से नंबर ऑफ ऑर्डर आ जाएंगे, मल्टीप्लाई बाई ओ आप करेंगे, ओ का मतलब है कॉस्ट पर ऑर्डर, और आपके पास एनुअल ऑर्डरिंग कॉस्ट निकल कर आ जाती है। इसके अंदर ध्यान रखना होता है कि कई बार ऐसा क्वेश्चन मिलेगा जिसमें नंबर ऑफ ऑर्डर्स पॉइंट में आएंगे, जैसे nine point two, nine point five, nine point eight. तो अगर ऑर्डर साइज डेसिमल में आया है तो हम इसे राउंड ऑफ करेंगे और हमेशा पॉजिटिव राउंड ऑफ करेंगे, यानी नाइन पॉइंट फाइव को तो टेन करते, नाइन पॉइंट एट को टेन करते, नाइन पॉइंट टू को जनरली हम नाइन करेंगे क्योंकि पॉइंट फाइव से कम है। तो ध्यान रखना है इसे भी टेन ऑर्डर्स करेंगे। तो हमारे पास नंबर ऑफ ऑर्डर कभी भी डेसिमल में आएगा तो हम उसको हमेशा पॉजिटिव राउंड ऑफ कर देंगे। तो नाइन पॉइंट टू हो, फाइव हो, एट हो, हम ये मानेंगे हमारे टोटल टेन ऑर्डर्स हैं। इसके बाद में दूसरी कॉस्ट आती है कैरिंग कॉस्ट। कैरिंग कॉस्ट के लिए हमारे पास फॉर्मूला रहता है half of R O Q multiply by C. तो half of R O Q multiply by C कैसे रहेगा, जैसे हमारी रीऑर्डर क्वांटिटी है टेन थाउजेंड किलोग्राम, ठीक है। सी का मतलब होता है carrying cost per unit per annum, carrying cost per unit per annum. तो मान लीजिए सौ रुपए की एक यूनिट है, दस परसेंट ब्याज है उस पर, तो हमारी कैरिंग कॉस्ट आ गई दस रुपए। अब क्वेश्चन कहता है एनुअल कैरिंग कॉस्ट निकालो, तो हमारे पास होता है half of R O Q multiply by C. R O Q कितना है आपका टेन थाउजेंड किलोग्राम। आप एक बार में दस हजार किलोग्राम मंगवाकर स्टोर में रखते हैं, कैरिंग कॉस्ट है आपकी दस रुपए, तो एक लाख का खर्चा होना चाहिए। इसको एवरेज कर देते हैं। एवरेज किस लिए करते हैं, ये हमारा गोडाउन है, अगर आप इसमें एक बार में टेन थाउजेंड किलोग्राम लेकर आते हैं तो होगा क्या, शुरू में पूरा गोडाउन फुल होगा टेन थाउजेंड किलोग्राम से, फिर धीरे धीरे क्या होगा, इस गोडाउन में सामान थोड़ा कम हो जाएगा, फिर थोड़े दिनों के बाद और कम हो जाएगा, फिर थोड़े दिनों के बाद और कम हो जाएगा, और एक दिन इस गोडाउन में स्टॉक जीरो बचेगा। तो अब बताइए दस हजार किलोग्राम पे कैरिंग कॉस्ट लगाऊं या जीरो पर, तो हम इसका एवरेज ले सकते हैं कि ना दस हजार किलोग्राम पे लगाओ ना जीरो पे लगाओ, इसके एवरेज पे लगाओ। तो यहां पर आ गया फाइव थाउजेंड। तो हमारे पास कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला ये बोले कि दस हजार में प्लस जीरो ही करना है, तो आप सीधे one half of ten thousand कर दो, तो फॉर्मूला बन जाता है half of R O Q multiply by C. तो इस क्वेश्चन के अंदर हमारे पास कैरिंग कॉस्ट यहाँ पर बन जाएगी टेन थाउजेंड का टेन, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, ये कैरिंग कॉस्ट हमारे पास आ जाएगी। अब एनुअल कैरिंग कॉस्ट के केस में मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन आपको जो मिलेंगे 95% वो ऐसे मिलेंगे जिनमें सेफ्टी स्टॉक नहीं है। कुछ क्वेश्चन आपसे बोलेंगे कि हमारे पास सेफ्टी स्टॉक भी है, तो सेफ्टी स्टॉक का मतलब है एक स्टॉक की क्वांटिटी हमने रिजर्व में रखी हुई है जिससे कोई भी कंटीजेंसी हो तो उससे एडजस्ट कर लेंगे। ये क्वांटिटी पूरे साल हमारे पास रिजर्व में रहती है, इसमें वेरिएशन नहीं आता, यानी ये अप डाउन नहीं होती। तो जैसे मान लो आपने 1000 किलोग्राम गोडाउन में साइड में रख दिया कि ये हम रिजर्व में रख रहे हैं, तो कहा गया कि half of R O Q multiply by C तो रहेगा ही रहेगा, जो रिजर्व में रखा है उस पर भी तो कैरिंग कॉस्ट लगेगी, तो सेफ्टी स्टॉक यूनिट्स को भी सी से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको वन बाई टू नहीं करेंगे। रीजन बीइंग ये पूरे साल 1000 किलो ऐसे ही मेंटेन रहेगा, इसमें ऐसे वेरिएशन नहीं आएगा कि सेफ्टी स्टॉक आज 1000 है, फिर 900 है, फिर 800 है, फिर जीरो हो जाएगा। सेफ्टी स्टॉक 1000 का मतलब है पूरे साल 1000 का रिजर्व हम मेंटेन करेंगे, तो इसमें वेरिएशन नहीं आते, इसलिए इसके पास वन बाई टू नहीं लगता। तो हमारे पास ऑर्डरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला रहेगा A divided by R O Q multiply by O, carrying cost का रहेगा half of R O Q multiply by C. अगर सेफ्टी स्टॉक है तो इसमें सेफ्टी स्टॉक इंटू सी भी ऐड कर देंगे। अब क्वेश्चन आपसे पूछेगा इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, तो वही बात, नीचे आपकी ऑर्डर साइज है, ये आपकी कैरिंग कॉस्ट है, इसको होल्डिंग कॉस्ट भी बोलते हैं, ये ऑर्डरिंग कॉस्ट है, जहां दोनों इंटरसेक्ट करेंगे वहां ईओक्यू आ जाएगा। तो एक जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं उसका फॉर्मूला है हमारे पास under root two A O divided by C, ये हमारा ईओक्यू का फॉर्मूला बन जाता है, जिसके अंदर ए का मतलब है annual requirement of raw material to be purchase. इसमें ध्यान रखना है कि ए का मतलब है कितना रॉ मटेरियल आपको परचेज करना है क्वांटिटी में, ओ का मतलब कॉस्ट पर ऑर्डर और सी का मतलब carrying cost per unit per annum. तो ये हमारे पास ईओक्यू का फॉर्मूला बन जाएगा। इसके ऊपर क्वेश्चन घूम घूम कर आते रहते हैं, तो बहुत ही सिंपल सा रहता है ये। इसके अलावा एक दूसरा कंसेप्ट चलता है लेवल्स, स्टॉक लेवल्स। तो अलग अलग स्टॉक लेवल्स हमारे पास रहते हैं, वो स्टॉक लेवल्स पूछे जाते हैं। तो हमारे पास मटेरियल चैप्टर में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है वो दो चीजों की है, एक ईओक्यू मॉडल की और दूसरा स्टॉक लेवल्स की। स्टॉक लेवल्स आपके पास जो मिलेंगे कई जगह पे दो दो फॉर्मूले हैं उनके, जहां भी दो फॉर्मूले हैं उनसे दो अलग अलग आंसर आते हैं, पर एग्जाम में दोनों फॉर्मूले से सजेस्टेड आंसर आता है, तो आप कोई भी एक लगा सकते हैं। जैसे कि रीऑर्डर लेवल, सबसे पहला हमारे पास स्टॉक लेवल है रीऑर्डरिंग लेवल, इसको ऑर्डरिंग लेवल या फिर रीऑर्डर पॉइंट ही बोलते हैं। इसका मतलब है हमें कितनी क्वांटिटी स्टॉक में बची हो जब सप्लायर को फोन कर देना चाहिए कि सप्लायर भाई साहब सामान भेज दो। तो रीऑर्डर लेवल है कि सप्लायर से कब सामान की डिमांड करनी चाहिए। देखो स्टॉक जीरो होने पर तो आप डिमांड करोगे नहीं, डिमांड आप करोगे स्टॉक जीरो होने से पहले। उसका रीजन, ये हमारे पास सप्लायर है।
ये हमारे पास स्टोर है और ये हमारे पास फैक्ट्री है। अब फैक्ट्री के अंदर क्या होता है, स्टोर से फैक्ट्री में मटेरियल इशू होता है, इसको कंजम्पशन भी बोलते हैं, रॉ मटेरियल की कंजम्पशन, इसको यूसेज भी बोलते हैं, रॉ मटेरियल की यूसेज। तो रॉ मटेरियल इशू, कंजम्पशन या यूसेज स्टोर से फैक्ट्री में होती रहती है अकॉर्डिंग टू प्रोडक्शन पैटर्न। जो भी आपको जितना प्रोडक्शन करना है उस हिसाब से रॉ मटेरियल जाता रहेगा। सप्लायर के यहाँ से हमारे पास सामान आता है, ठीक है। तो ये जो कंजम्पशन है ये तीन लेवल पे चलती है। एक है मिनिमम कंजम्पशन, यानी ऑफ सीजन में कम से कम कितनी कंजम्पशन डेली बेसिस पर होगी। एक है एवरेज कंजम्पशन, यानी ऑन एन एवरेज कितनी कंजम्पशन होती है। और एक है मैक्सिमम कंजम्पशन। मैक्सिमम कंजम्पशन होती है सीजन में। अगर आपका सीजन चल रहा है तो कंजम्पशन का लेवल मैक्सिमम होगा, क्योंकि प्रोडक्शन मैक्सिमम लेवल पर चल रहा होगा। अब सप्लायर से हमारे पास जो सामान आता है वो चुटकी बजाते ही नहीं आ जाता, सामान आने में लगता है टाइम। तो जैसे मान लीजिए हमारे पास एक ट्रक आना है सामान लेकर, इसमें सामान रखा हुआ होगा, ये हमारे पास आएगा, तो ये एक दिन में नहीं आ जाएगा। इसके लिए लगता है डिलीवरी पीरियड। इसको हम डिलीवरी पीरियड या फिर री ऑर्डर पीरियड बोलते हैं, री ऑर्डर पीरियड। इसको कई बार लीड टाइम भी बोला जाता है, लीड टाइम। तो डिलीवरी पीरियड, री ऑर्डर पीरियड या फिर डिलीवरी लीड टाइम, ये हमारे पास नाम रहता है। तो ट्रक वाला अगर सारी सिचुएशन अच्छी हो, यानी कि रोड बिल्कुल क्लियर है, कोई ट्रैफिक इशू नहीं है, तो मिनिमम टाइम में आ जाएगा, कम से कम आ जाएगा, जल्दी से जल्दी आ जाएगा। दूसरा टाइम रहेगा कि ऑन एन एवरेज कितने दिन में हमारा सामान डिलीवर हो जाता है, और एक रहता है मैक्सिमम डिलीवरी पीरियड कितना रहेगा। मैक्सिमम डिलीवरी पीरियड कब लगेगा? जब आपके पास रोड पे जाम लगे हुए होंगे, रास्ते में आपको रोक लिया जाए, बैरिकेड्स लगे हों, आपको किसी दूसरे रास्ते से होके जाना पड़े, तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा। तो हमारे पास मिनिमम, एवरेज और मैक्सिमम डिलीवरी पीरियड रहेंगे कि इतना टाइम मैक्सिमम, इतना कम से कम और इतना एवरेज लगता है, ठीक है। अब स्टोर को ऑर्डर देना है सप्लायर को, तो वो ऑर्डर कब दे, ये है री ऑर्डर लेवल के ऑर्डर आपको कब देना चाहिए। तो स्टोर में सामान खत्म होने पर ऑर्डर नहीं देंगे, क्योंकि आज ऑर्डर देंगे तो कुछ दिन सामान आने में हमारे लगेंगे भी, तो इसीलिए आपको ऑर्डर सामान खत्म होने से पहले देना है। तो सामान खत्म होने से पहले देना है तो कब दिया जाए, तो इसका बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है। मैक्सिमम कितना टाइम लग जाएगा, मान लो मैक्सिमम दस दिन लगते हैं सामान आने में, और ये पता कर लो फैक्ट्री एक दिन में मैक्सिमम आपसे कितना मांगती है। मान लो एक दिन में 500 यूनिट मांगती है आपसे मैक्सिमम, इससे ज्यादा कभी डिमांड नहीं आती फैक्ट्री से। तो 10 दिन लगेंगे, 500 यूनिट से ज्यादा लगेंगी नहीं, तो 10 दिन 500 यूनिट, 5000 यूनिट जब आपके स्टोर में हो तब आपको ऑर्डर प्लेस कर देना चाहिए। तो रीऑर्डर लेवल बन जाएगा maximum consumption maximum lead time. तो हमारे पास reorder level, maximum consumption, maximum lead time आ जाएगा। इसका एक दूसरा ऑल्टरनेटिव रहता है दूसरा फॉर्मूला हमारे पास कि भाई मैक्सिमम पे मत जाओ, मैक्सिमम तो रेयर केस है, आप एवरेज को लो कि एवरेज टाइम कितना लगता है, तो average usage, average lead time. लेकिन इस सिचुएशन में हम मिनिमम स्टॉक या सेफ्टी स्टॉक को रिजर्व करेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस मिनिमम या फिर सेफ्टी स्टॉक। तो मिनिमम स्टॉक या सेफ्टी स्टॉक अगर क्वेश्चन में दिया गया है तो average consumption, average lead time plus max, आपके पास मिनिमम स्टॉक या सेफ्टी स्टॉक रखा हुआ है। और वैसे हमारे पास नॉर्मली फॉर्मूला रहेगा maximum consumption, maximum lead time, दोनों से आंसर अलग अलग आएगा लेकिन पूरे नंबर मिलते हैं। सर हमें एग्जाम में दोनों से करना है? जी नहीं, आप एग्जाम में कोई भी एक फॉर्मूला लगाइए, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। ओके, अब बताइए अगर किसी क्वेश्चन में मिनिमम स्टॉक या सेफ्टी स्टॉक दिया हुआ ही नहीं है तो फॉर्मूला क्या बनेगा? Maximum consumption, maximum lead time. अच्छा, अगर क्वेश्चन में मैक्सिमम का डेटा नहीं है तो फॉर्मूला क्या लगा पाएंगे? Average consumption, average lead time plus minimum stock. और मान लीजिए क्वेश्चन के अंदर एवरेज का भी डेटा है, मिनिमम स्टॉक का भी डेटा है और मैक्सिमम का भी डेटा है, तो दोनों फॉर्मूले लगाए जा सकते हैं, कोई भी एक फॉर्मूला लगाइए और आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। इसके बाद में दूसरा स्टॉक लेवल आता है minimum stock level. Minimum stock level का फॉर्मूला आरओएल के फॉर्मूले से बना हुआ है। आरओएल का फॉर्मूला हमारे पास क्या था दूसरा वाला? Average consumption, average lead time plus minimum stock. अब मिनिमम स्टॉक को यहां पर रखिए और average usage, average reorder period को सामने ले जाकर माइनस कर दीजिए। तो मिनिमम स्टॉक का फॉर्मूला हो जाता है ROL minus average usage, average reorder period. एक आता है हमारे पास maximum stock level. Maximum stock level का मतलब है ज्यादा से ज्यादा हमारे पास कितना स्टॉक हो सकता है। तो आरओएल पे आप ऑर्डर देंगे, यहां पर आपने ऑर्डर दिया, ठीक है। आरओक्यू का मतलब है आपने कितनी क्वांटिटी का ऑर्डर दिया। जैसे मान लो मैंने 5000 यूनिट पर ऑर्डर दिया और ऑर्डर दिया है मैंने 25000 यूनिट का, ठीक है। तो 5000 यूनिट जब स्टोर में थी तब आपने ऑर्डर दिया, 25000 यूनिट भेजनी है इस बात का ऑर्डर दिया, टोटल 30000 यूनिट आपके पास होनी चाहिए, लेकिन सामान आने में कुछ टाइम तो लगेगा ही लगेगा। तो सामान आने में अगर कम से कम टाइम लगे और कम से कम उस ड्यूरेशन में कंजम्पशन हो तो आपके पास स्टॉक ज्यादा से ज्यादा रहेगा। देखिए बड़ी सिंपल सी बात, आपके पास स्टॉक ज्यादा कब होगा? जब सामान जल्दी आए। आपके पास स्टॉक कब ज्यादा होगा? जब सामान की कंजम्पशन कम हो। सामान की कंजम्पशन कम होगी तो ऑब्वियसली अवेलेबल स्टॉक आपके पास ज्यादा होंगे। तो इसका फॉर्मूला हमारे पास रहता है reorder level plus reorder quantity minus minimum consumption minimum lead time. इसके बाद हमारे पास आता है average stock level. Average stock बहुत सिंपल है, maximum stock minimum stock divided by two. इसका एक दूसरा फॉर्मूला भी है कि half of R O Q plus minimum stock level ले लो। ये फॉर्मूला कैसे बना हुआ है देखिए, एवरेज के अंदर एक फॉर्मूला बनता है कि मैक्सिमम स्टॉक कितना है, मिनिमम स्टॉक कितना है, इन दोनों का एवरेज निकाल दो, डिवाइड बाई टू कर दो। एक इसके अंदर फॉर्मूला ये रहता है कि हमारे पास जो मिनिमम स्टॉक है वो तो हमेशा मेंटेन रहेगा, मिनिमम का मतलब है कम से कम इतनी क्वांटिटी तो आपके पास रहेगी, और आप हर साल ऑर्डर करते हैं R O Q. R O Q की क्या दिक्कत है, वो आता है धीरे धीरे कम हो जाता है, फिर से ऑर्डर प्लेस होता है, फिर आता है, फिर धीरे धीरे कम हो जाता है, फिर ऑर्डर प्लेस होता है, फिर धीरे धीरे कम हो जाता है, फिर ऑर्डर प्लेस होता है। तो आर ओ क्यू वेरी करता रहता है। आर ओ क्यू दस हजार यूनिट है तो वो आया, धीरे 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 खत्म हो जाएगा, फिर से दस हजार आ जाएगा। तो बोले कि अगर हम देखें हमारे स्टोर में क्या क्या आता जाता है, तो मिनिमम स्टॉक तो पूरे साल रहता है और R O Q up down करता है, तो आर ओ क्यू का एवरेज निकालो सिर्फ। तो दूसरा फॉर्मूला बनता है हाफ ऑफ आर ओ क्यू और प्लस मिनिमम स्टॉक को पूरा लेना है रीजन, उसमें कोई वेरिएशन नहीं है, वो पूरे साल बना रहेगा। एवरेज उन चीजों का लेते हैं जिसमें वेरिएशन हो। तो हमारे पास दूसरा आ जाता है एवरेज स्टॉक का फॉर्मूला, पहला half of minimum plus maximum और दूसरा हाफ ऑफ आर ओ क्यू और मिनिमम स्टॉक को पूरा ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद में एक स्टॉक आता है डेंजर स्टॉक लेवल, जो कम पूछा जाता है। डेंजर स्टॉक लेवल का मतलब है कि हम ऑर्डर करना भूल गए सही समय पे, सप्लायर को फोन करना भूल गए, तो ऐसी सिचुएशन में आपको एवरेज कंजम्पशन करनी है, मैक्सिमम कंजम्पशन नहीं करनी। और ऐसी सिचुएशन में स्टॉक को इमरजेंसी बेसिस पर मंगवाना है। जैसे आप सप्लायर को फोन करना भूल गए टाइम पर, अब आपको याद है अरे मैं तो फोन करना ही भूल गया सप्लायर को, तो आपको इमरजेंसी बेसिस पर, प्रायोरिटी बेसिस पर अपना सामान मंगवाना होता है। तो हमारे पास फॉर्मूला रहता है average usage multiply by emergency reorder period, ये प्रीफर्ड है। एक फॉर्मूला और भी है मिनिमम यूसेज इनटू, ये फॉर्मूला इतना मार्केट में नहीं चलता, तो इसका ऑल्टरनेटिव वन ही चलेगा। तो हमारे पास जो सबसे ज्यादा पूछी जाने वाली चीजें हैं उनको एक बार देखते हैं, जिसके ऊपर पूरा चैप्टर टिका हुआ है। इसके बाद में छोटी छोटी और दो चार चीजें हैं, पर चैप्टर को उनसे ज्यादा लेना देना नहीं है। एग्जाम में आपको ईओक्यू और लेवल सेटिंग ही मिलेगा। तो सबसे पहले हमारे पास ordering cost A divide by R O Q multiply by O, या फिर number of orders multiply by O. Carrying cost, अगर सेफ्टी स्टॉक नहीं है तो half of R O Q plus C और अगर मल्टीप्लाई बाई सी, अगर सेफ्टी स्टॉक है तो half of R O Q into C में safety stock multiply by C को भी ऐड कर देंगे। EOQ under root two A O divide by C, A का मतलब पूरे साल में रॉ मटेरियल की कितनी क्वांटिटी परचेज करनी है, ओ का मतलब ऑर्डरिंग कॉस्ट एक बार की, सी का मतलब कैरिंग कॉस्ट एक यूनिट की पूरे साल की। इसके बाद में हमारे पास लेवल्स आते हैं, स्टॉक लेवल। तो रीऑर्डर लेवल में दो फॉर्मूले, Maximum consumption maximum lead time या फिर average consumption average lead time plus minimum stock. Minimum stock का फॉर्मूला आरओएल में से average consumption average lead time को माइनस कर दीजिए। मैक्सिमम स्टॉक का formula ROL plus ROQ और माइनस करना है minimum consumption minimum lead time. Average stock के दो फॉर्मूले, maximum stock minimum stock divide by two या फिर half of ROQ plus minimum stock level. फिर डेंजर स्टॉक आता है, डेंजर स्टॉक के अंदर average consumption multiply by emergency lead time को हम लोग ले लेंगे। इसी के ऊपर आपको पूरा चैप्टर मिलेगा। इसके बाद हम कुछ क्वेश्चन करेंगे, फिर बाकी चीजों को देखेंगे, बाकी चीजें उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। क्वेश्चंस की वैरायटी इसके अंदर बहुत ज्यादा है, तो ध्यान से देखना है आपको। G limited produce a product which has a monthly demand of 4000 units. The product requires a component X which is purchased at rupees 20. For every finished product, one unit of component is required. The ordering cost is 120, holding cost 10% per annum. ये पूरा क्वेश्चन है, तो इसमें मैं पॉइंट बता देता हूं आपको। जी लिमिटेड कोई प्रोडक्ट यानी फिनिश गुड्स बना रहा है, इसकी मंथली डिमांड 4000 यूनिट है, हमें एनुअल डिमांड से मतलब होता है, तो इसकी एनुअल डिमांड 48,000 पर एनम है, ठीक है। Product requires a component X, ये जो कंपोनेंट एक्स है ये है रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल के लिए ही हम ईओक्यू, ऑर्डर लेवल ये सारी चीजें निकालते हैं। इसका प्राइस है 20 रुपए, कैरिंग कॉस्ट 10% पर एनम है, तो 20 रुपए यानी एक यूनिट, 10% पर एनम, तो कैरिंग कॉस्ट 2 रुपए पर यूनिट पर एनम आ जाएगी। ऑर्डरिंग कॉस्ट 120 रुपए पर ऑर्डर है। कह रहे हैं for every finished product 1 unit of component is required, तो 48,000 यूनिट हमें पूरे साल में बनानी है। एक यूनिट बनाने में रॉ मटेरियल की एक यूनिट लगती है, तो कई बार हो सकता है एक फिनिश्ड गुड्स की यूनिट बनाने में रॉ मटेरियल 5 किलोग्राम लगे, 4 किलोग्राम लगे, वो क्वेश्चन बताएगा। इसका मतलब हमें रॉ मटेरियल भी 48,000 यूनिट्स ही चाहिए, तो कंपोनेंट एक्स की रिक्वायरमेंट पूरे साल की 48,000 ही रहेगी, ठीक है। अब क्वेश्चन आपसे पूछेगा इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, तो अंडर रूट टू ए में आ जाएगा 48,000 यूनिट, ओ में आ जाएगा 120, कैरिंग कॉस्ट में आ जाएगा, सी में आ जाएगा 2, तो 2 multiply by 48,000 multiply by 120 divide by 2, और आपके पास आ गया 2400 यूनिट। तो हमें एक बार में 2400 यूनिट्स मंगवानी चाहिए, ठीक है। What is if the minimum lot size to be supplied 4000 unit, अगर कम से कम एक बार में 4000 यूनिट सप्लाई होती हैं तो हमारी कितनी एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगी। इस क्वेश्चन के लिए हमें क्या करना पड़ता है, ईओक्यू पर आपकी कॉस्ट सबसे कम लगती है, तो पहले हम ईओक्यू पर कॉस्ट निकालेंगे कि ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट कितनी है, फिर हम देखेंगे अगर हम 4000 यूनिट मंगवाते हैं तो हमारी ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट कितनी लगेगी। बड़ा सिंपल सा रहता है, जैसे 2400 यूनिट ईओक्यू लेवल हो गया और दूसरा लेवल है 4000 यूनिट, तो हमारे पास सबसे पहले ऑर्डरिंग कॉस्ट पूरे साल में 48,000 यूनिट्स मंगवानी है, एक बार में 2400 मंगवा रहे हो, तो नंबर ऑफ ऑर्डर कितने आ गए? 48,000 डिवाइड बाई 2400, 20 ऑर्डर आ गए। एक ऑर्डर की कॉस्ट 120, तो ये हो गया 2400 ऑर्डरिंग कॉस्ट। अब 4000 यूनिट पर ऑर्डरिंग कॉस्ट, पूरे साल में 48,000 मंगवानी है, एक बार में 4000 मंगवा रहे हो आप, तो नंबर ऑफ ऑर्डर हो गए आपके 12, मल्टीप्लाई बाई 120, आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट हो गई 1440। ठीक है, अब कैरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट हमारे पास half of R O Q, R O Q है 2400 यूनिट, सी है 2 रुपए, तो ये आ गया 2400, और यहाँ पर half of R O Q multiply by C है 2 रुपए, ये आ गया 4000 रुपए। तो अगर आप 4000 यूनिट मंगवाते हो तो आपकी ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट 5440 लगेगी, और अगर आप 2400 यूनिट्स मंगवाते हो तो 4800 आपकी कॉस्ट लगेगी। तो बताइए कितनी एक्स्ट्रा कॉस्ट आपकी लग रही है? 5440 माइनस 4800, 640 रुपए आपके एक्स्ट्रा लग जाएंगे। तो ये एक्स्ट्रा कॉस्ट का पॉइंट आता है, 3 नंबर देगा इसके आपको अप्रोक्सीमेटली। तो मिनिमम आपके अगर लोट साइज 4000 है तो एक्स्ट्रा कॉस्ट कितनी लगेगी आपकी? 640 रुपए एक्स्ट्रा कॉस्ट लग जाएगी। इसके बाद में आता है what is the minimum carrying cost the company has to incur. तो कंपनी की मिनिमम कैरिंग कॉस्ट कितनी होगी? तो मिनिमम कैरिंग कॉस्ट बताने के लिए क्वेश्चन ने आपको दो साइज दिए होंगे। ये हमारी कैरिंग कॉस्ट है, यहां पर कैरिंग कॉस्ट लग रही है 4000, यहां पर लग रही है 2400। तो बताइए दोनों में कम कहां पर लग रही है? दोनों में कम लग रही है 2400 यूनिट्स ईओक्यू पर। तो हमारी मिनिमम कैरिंग कॉस्ट ईओक्यू पर आएगी 2400। तो मिनिमम कैरिंग कॉस्ट हमारी 2400 आ गई। क्वेश्चन खत्म हो गया। अलग अलग वैरायटी के क्वेश्चन है, घुमा फिरा के बात ईओक्यू और लेवल सेटिंग के ऊपर ही चलती रहेगी अलग अलग लेवल्स पर। देखेगा BBQ two, a company manufacture a special product which requires component alpha. तो हम कोई प्रोडक्ट यानी फिनिश गुड्स बना रहे हैं जिसके लिए कंपोनेंट अल्फा चाहिए, अल्फा रॉ मटेरियल हो गया। Following particulars are collected for the year 23-24। Annual demand of alpha, पूरे साल की डिमांड 8000 यूनिट है, ये हो गया A. Cost of placing an order 200 रुपए, ये हो गया ordering cost. Cost per unit of alpha है 400, कैरिंग कॉस्ट है 20%, तो हमारे पास सी निकल कर आ गया 80 रुपए। ठीक है जी, कैरिंग कॉस्ट आ गई 80 रुपए। यहां पर क्वेश्चन ने सबसे पहले पूछा है ईओक्यू बताओ, तो two A O by C under root two multiply by eight thousand multiply by two hundred divided by eighty under root, और आपके पास आंसर आ जाएगा 200 यूनिट। ये हमारे पास ईओक्यू निकल कर आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर क्वेश्चन ने एक बात कही है, If company has been offered a quantity discount of 4%, company को 4% डिस्काउंट मिल रही है of the purchase of alpha provided the order size is 4000 component at a time, एक बार में 4000 यूनिट खरीदनी पड़ेगी। तो क्वेश्चन कहता है advise whether the quantity discount offer can be accepted और नॉट। ये 5 मार्क्स में क्वेश्चन अप्रोक्सीमेटली 8 बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, पूरा क्वेश्चन यही होता है। तो अगर क्वांटिटी डिस्काउंट का इवेल्युएशन बोले तो बड़ा सिंपल सा रहता है। एक तो हमारे पास हो गया ईओक्यू साइज 200 यूनिट का, ठीक है। एक हमारे पास हो गया डिस्काउंट ऑफर 4000 यूनिट एक बार में लेने का, ठीक है। अब जरा देखिए पूरे साल की परचेज आपकी कितनी होगी। आप पूरे साल में 8000 यूनिट खरीदने वाले हैं और यूनिट का प्राइस है 400 रुपए। सामने वाला कह रहा है अगर 4000 यूनिट एक बार में खरीदोगे तो 4% उस पर डिस्काउंट दे दूंगा, तो 400 माइनस 4% 384 का पड़ेगा वो। तो 400 रुपये और 384 दो रेट हो गए। तो अगर आप 8000 यूनिट 400 से खरीदते हो तो ये हो गया 32 लाख, और इसी को 4% डिस्काउंट पे खरीदते हो तो ये हो गया 30.72 लाख। ओके जी, परचेज कॉस्ट आ गई। परचेज कॉस्ट हमें तब लेनी है जब परचेज प्राइस दोनों जगह पर अलग हो। अगर परचेज प्राइस दोनों जगह पे सेम है तो ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट को ही कंपेयर कर लीजिए, फिर परचेज कॉस्ट नहीं लेते। तो परचेज कॉस्ट डिस्काउंट के केस में आपको लेनी होती है क्योंकि दोनों जगह पे प्राइस बदले हुए होते हैं। इसके बाद में हमारे पास ऑर्डरिंग कॉस्ट देखिए दोनों की। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट आपके पास पूरे साल में कितना मंगवाना है, 8000 यूनिट, एक बार में कितनी, 200। नंबर ऑफ ऑर्डर कितने हो गए, नंबर ऑफ ऑर्डर हो गए 40। ऑर्डरिंग कॉस्ट आपकी एक ऑर्डर की है 200 रुपये, तो 200 रुपये, 8000 रुपये आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट लग गई। यहां पर 8000 यूनिट मंगवानी है, एक बार में 4000 मंगवा रहे हो तो दो ही ऑर्डर लगे, तो खर्चा सिर्फ 400 रुपये ऑर्डरिंग का। अब कैरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट आपके पास हाफ ऑफ आरओक्यू एक बार में 200, और कैरिंग कॉस्ट है 80 रुपये पर यूनिट, 400 रुपये का 20%, तो ये आ गया 8000 रुपये। यहां पर जब कैरिंग कॉस्ट की बात होगी तो यहां पर कैरिंग कॉस्ट 20% ऑफ 384 हो जाएगी। जब प्राइस बदल गया तो कैरिंग कॉस्ट भी बदल जाएगी। तो यहां पर आपके पास 4000 डिवाइड बाई 2 मल्टीप्लाई बाई 80 माइनस 20%, ये हो गया 1,28,000 रुपये। अब दोनों को जोड़ के देख लीजिए खर्चा किस में कम है। अगर डिस्काउंट वाले में खर्चा कम है तो डिस्काउंट एक्सेप्ट हो जाएगी, 32,16,000, और यहाँ पर कॉस्ट आ रही है हमारी 30,72,000 प्लस 400 प्लस 1,28,000, बत्तीस लाख चार सौ रुपये। तो ये सस्ता पड़ रहा है, डिस्काउंट को हम एक्सेप्ट कर लेंगे। महंगा पड़ता तो डिस्काउंट को रिजेक्ट कर देते। मैंने यहाँ पे टोटल गलत किया है, इसका मतलब चार हजार मल्टीप्लाई बाई फोर, ये एक तिरपन छह सौ है, one fifty three six hundred. ये कैलकुलेशन मैंने गलत लिख दी। चार सौ प्लस तीस लाख बहत्तर हजार, बत्तीस लाख छब्बीस हजार। इसका बत्तीस लाख छब्बीस हजार आ गया तो ये रिजेक्ट हो गया और आप डिस्काउंट ऑफर को रिजेक्ट कर देंगे क्योंकि दस हजार महंगा है। अगर यही बत्तीस लाख सोलह हजार से कम आ जाता तो ये एक्सेप्ट हो जाता। तो इसका बत्तीस छब्बीस, इसका बत्तीस सोलह, तो डिस्काउंट ऑफर रिजेक्टेड। तो ये क्वेश्चन आठ बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, ध्यान से करके जाइएगा। इसकी आने की बहुत हाई प्रोबेबिलिटी रहती है क्योंकि ये क्वेश्चन अच्छा है। इसके बाद में हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री, ये बड़ा फेमस क्वेश्चन है, बड़ा सीधा और बेसिक सा क्वेश्चन है। और आप देख के कहोगे कि सर इस क्वेश्चन को तो रखने की जरूरत ही नहीं थी बूस्टर में, ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। स्टडी मैट का क्वेश्चन है, आरटीपी एमटीपी में भी खूब आता है। क्वेश्चन में आपको आरओएल बताना है, मैक्सिमम लेवल, मिनिमम लेवल और डेंजर लेवल बताना है। क्वेश्चन ने कहा है री ऑर्डर क्वांटिटी हम आपको नहीं बता रहे, reorder quantity is to be calculated on the basis of following information. ROQ आपको खुद निकालना है इस इंफॉर्मेशन से। Cost of placing a purchase order यानी ऑर्डरिंग कॉस्ट चार हजार, नंबर ऑफ यूनिट कितनी परचेज करनी है पूरे साल में पांच लाख, परचेज प्राइस पचास रुपए है, annual cost of storage per unit यानी सी दस रुपए है। यहां पर ये परचेज प्राइस इरेलीवेंट है, इसकी जरूरत ही नहीं है। हमें ए, ओ और सी की जरूरत है, वो तीनों हमारे पास हैं। तो under root two multiply by A पांच लाख, ओ आ गया चार हजार, सी आ गया दस रुपए आ जाएगा। तो पांच lakh multiply by two multiply four thousand divide by ten और अंडर रूट, ये आ गया हमारे पास बीस हजार यूनिट का आर ओ क्यू। ठीक है जी, बीस हजार यूनिट आर ओ क्यू आ गया। अब हमारे को क्वेश्चन में कहा है कि आपको reorder level, maximum level, minimum level और डेंजर लेवल निकालना है। तो सबसे पहले आर ओ एल का formula, maximum consumption, maximum lead time. Question में देखते हैं कंजम्पशन, मैक्सिमम कंजम्पशन दी हुई है, मिल गई जी। Maximum lead time, lead time maximum दिया हुआ है, मिल गया जी। तो maximum consumption, maximum lead time, ROL निकल कर आ गया। दूसरा formula maximum level, maximum level में मुझे चाहिए आरओएल, आरओक्यू। तो आरओक्यू मैंने यहां निकाल दिया बीस हजार, आरओएल तीस हजार हमारे पास निकला हुआ है, ROL plus ROQ minus minimum consumption, minimum lead time. तो जरा मिनिमम कंजम्पशन और मिनिमम लीड टाइम देखते हैं। तो minimum lead time five days दिया हुआ है, मिनिमम कंजम्पशन गायब है इस क्वेश्चन में, तो कोई बात नहीं। क्वेश्चन ने आपको एवरेज और मैक्सिमम कंजम्पशन दी हुई है, तो एवरेज कंजम्पशन का फॉर्मूला आपके पास क्या आएगा, maximum consumption plus minimum consumption divide by two.
एवरेज कंजम्पशन है 1500, मैक्सिमम है 2000। ये 1500 है हमारे पास, ये 2000 है, सिर्फ मिनिमम गायब है, वो सोल्व हो जाएगी। 2 सामने गया 3000 हो गया, 2000 सामने आकर माइनस हुआ 1000 हो गया, तो 1000 equals to minimum consumption. Equation solve करिए, आ गया। चलो जी मिनिमम कंजम्पशन भी मिल गया 1000। तो हमारे पास आ गया आर ओ एल 30,000, आर ओ क्यू 20,000, मिनिमम कंजम्पशन 1000 और मिनिमम लीड टाइम 5 डेज। तो मैक्सिमम और रीऑर्डर आ गए। मिनिमम स्टॉक लेवल के लिए हमें चाहिए R O L minus average consumption average lead time. तो एवरेज कंजम्पशन और एवरेज लीड टाइम दोनों हमारे पास हैं, आर ओ एल हमारे पास निकला हुआ है, तो आर ओ एल में से average consumption average lead time minus करिए, मिनिमम स्टॉक लेवल आ जाएगा। फिर हमारे पास पूछा है danger stock level. Danger stock level के लिए हमें एवरेज कंजम्पशन और इमरजेंसी लीड टाइम चाहिए, तो एवरेज कंजम्पशन गिवन है और इमरजेंसी लीड टाइम हमारे पास दिया हुआ है 4 डेज। तो एवरेज कंजम्पशन और emergency lead time question solve हो गया। ये क्वेश्चन भी 5 मार्क्स में ही बनता है, क्वेश्चन अच्छा है, आ सकता है एग्जाम में। इसके बाद में है बी बी क्यू फोर, ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, एग्जाम में भी आया हुआ है, आर टी पी एम टी पी में भी बैक टू बैक रिपीट होता है। और इसके अंदर एक छोटा सा पॉइंट है जिसमें बच्चे घूम जाते हैं, वो छोटा सा पॉइंट क्लियर है तो क्वेश्चन भी क्लियर है। क्वेश्चन देखते हैं। A company use 3 raw material ABC for a particular product. तो कोई एक प्रोडक्ट यानी फिनिश गुड्स बनाने के लिए 3 रॉ मटेरियल हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। For which the following data apply, raw material ABC, आगे दिया है यूसेज यानी consumption for 1 unit of product. तो फिनिश गुड्स की एक यूनिट बनाने के लिए रॉ मटेरियल 10 किलोग्राम ए चाहिए, बी 4 किलोग्राम और सी 6 किलोग्राम चाहिए, ठीक है। इसके बाद इनका आर ओ क्यू दिया हुआ है, delivery period minimum average maximum दिया हुआ है, कुछ का आर ओ एल गिवन है, एक का आर ओ एल गायब है, मिनिमम स्टॉक लेवल एक का दिया गया है, दो का गायब है, ओके। अब क्वेश्चन कह रहे हैं वीकली प्रोडक्शन, प्रोडक्शन होता है फिनिश्ड गुड्स का, weekly production vary 175 to 225 unit on an average 200 unit of the said product. Product यानी फिनिश गुड्स। तो इन्होंने ना average consumption, minimum consumption, maximum consumption नहीं दिया हुआ, इन्होंने प्रोडक्शन दिया हुआ है कि भाई प्रोडक्शन मिनिमम होगा 175, एवरेज प्रोडक्शन होगा 200 और मैक्सिमम प्रोडक्शन होगा 225 फिनिश्ड गुड्स का, ठीक है। ये इन्होंने दे दिया कि मिनिमम 175, एवरेज 200, मैक्सिमम इतना आएगा। अब हमारे को जो स्टॉक लेवल्स चाहिए होते हैं उसमें हमें एक तो चाहिए होता है लीड टाइम, तो लीड टाइम तो दिया हुआ है मिनिमम, एवरेज और मैक्सिमम, लेकिन कंजम्पशन कैसे निकालें उसमें बच्चा फंस जाता है। अब जैसे देखिए इसमें पहली रिक्वायरमेंट है ए का मिनिमम स्टॉक निकालो, तो मिनिमम स्टॉक निकालने का फॉर्मूला क्या है, R O L minus average consumption average lead time. तो आर ओ एल ए का दिया हुआ है 8000 आ गया जी।
Average consumption average lead time minus करना है, तो एवरेज लीड टाइम टू हमारे पास दिया हुआ है, ये आ गया टू, ये भी दिया हुआ है। अब एवरेज कंजम्पशन चाहिए तो इसमें आपको क्या करना होगा, आपको देखना होगा एवरेज प्रोडक्शन कितना होगा। एवरेज प्रोडक्शन होगा 200 यूनिट्स ऑफ फिनिश गुड्स। अब हमें ए, ए का एवरेज कंजम्पशन चाहिए, तो अब ये बताइए फिनिश गुड्स की एक यूनिट में रॉ मटेरियल ए कितना लगता है, 10 किलोग्राम। तो 10 किलोग्राम लगता है, तो हम ऑन एन एवरेज 200 यूनिट बनाते हैं और 10 किलोग्राम ए लगता है उसमें, तो 2000 किलोग्राम ए की एवरेज कंजम्पशन आएगी। यानी कि यहाँ पर कंजम्पशन निकालने के लिए एवरेज प्रोडक्शन में अगर मल्टीप्लाई करोगे किसी चीज की कितनी कंजम्पशन है तो एवरेज कंजम्पशन आ जाएगी। मिनिमम कंजम्पशन चाहिए तो मिनिमम प्रोडक्शन में मल्टीप्लाई करेंगे, मैक्सिमम कंजम्पशन चाहिए तो मैक्सिमम प्रोडक्शन में मल्टीप्लाई करेंगे। क्वेश्चन ने फिनिश्ड गुड्स का प्रोडक्शन बताया हुआ है, रॉ मटेरियल की कंजम्पशन हमें खुद से निकालनी पड़ेगी। तो यहाँ पे बच्चे मिस्टेक क्या कर देते हैं, बच्चे कहते हैं कि 200 यूनिट हमारी एवरेज प्रोडक्शन है उसे ले लेते हैं। एवरेज प्रोडक्शन नहीं लेना, एवरेज कंजम्पशन लेनी है। तो एक ही एवरेज कंजम्पशन कितनी आ गई, <clears throat> 200 यूनिट 10 किलोग्राम, ये हमारे पास आ गया मिनिमम स्टॉक ऑफ ए। अब आगे आपको समझ में आ जाएगी बात। बी का मैक्सिमम स्टॉक चाहिए, ठीक है जी, बी का मैक्सिमम स्टॉक चाहिए तो सिंपली बी का आरओएल दिया हुआ है, आ गया। बी का आरओक्यू दिया हुआ है, आ गया, यहां जोड़ा हुआ है। अब हमें माइनस करना है minimum consumption, minimum lead time. Minimum lead time three आ गया। अब मिनिमम कंजम्पशन चाहिए तो मिनिमम प्रोडक्शन को बी से मल्टीप्लाई कर दो 4 किलोग्राम, तो 175 into four kilogram minimum consumption of B होगी। इसके बाद में पूछा है आरओएल ऑफ सी, तो सी का ROL maximum consumption maximum lead time ले लो, ये आ गया maximum lead time. Maximum consumption कैसे आएगी, 225 को 6 केजी से मल्टीप्लाई कर दो, तो मैक्सिमम कंजम्पशन और मैक्सिमम लीड टाइम हमारे पास आ गया। दूसरा फॉर्मूला मिनिमम स्टॉक से बन सकता है, average consumption average lead time plus minimum stock, उसे भी करके आएंगे तो उससे भी आपको नंबर मिल जाएंगे। और देखिए जैसे दो फॉर्मूले हैं तो दोनों से आंसर अलग-अलग आएगा, आपको एग्जाम में पूरे नंबर मिलेंगे, सजेस्टेड आंसर भी दो आएंगे। ये स्टडी मैट का ही आंसर है, तो सजेस्टेड आंसर एग्जाम में दो मिलेंगे, आप किसी एक से करके आइएगा, दो से करने की आपको जरूरत नहीं है। इसके बाद में पूछा है एवरेज स्टॉक ऑफ ए, तो एवरेज स्टॉक ऑफ ए के अंदर हमारे पास ए का आर ओ क्यू दिया हुआ है, तो हम लोग ले लेते हैं हाफ ऑफ आर ओ क्यू, और मिनिमम स्टॉक आपने निकाल लिया है पहली रिक्वायरमेंट में, प्लस मिनिमम स्टॉक, तो हाफ ऑफ आर ओ क्यू दस हजार का हाफ कर लो और मिनिमम स्टॉक आया था फोर थाउजेंड, आपके पास आंसर आ जाएगा। ये रहा हमारे पास minimum stock four thousand, half of R O Q ये आ गया। इसका दूसरा फॉर्मूला भी लगा सकते हो, मिनिमम और maximum stock divide by two, दोनों से आंसर अलग अलग आएगा, आप किसी एक को करके आइए, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, इसके बाद में हमारे पास आता है B B Q five. B B Q five के अंदर हम एक नई चीज सीखने वाले हैं। कुछ क्वेश्चंस के अंदर क्या किया जाता है, आपको नॉर्मल कंजम्पशन दी जाती है। तो ये देखिए, क्वेश्चन के अंदर नॉर्मल कंजम्पशन दी जाएगी। अगर किसी भी क्वेश्चन में नॉर्मल कंजम्पशन दी हुई है, नॉर्मल कंजम्पशन यानी एवरेज कंजम्पशन, तो यहां पर है एवरेज कंजम्पशन 50 यूनिट पर वीक है। अब जरा देखिए एवरेज कंजम्पशन निकलती कैसे है। जैसे मुझे वीकली निकालनी है, मैं पूरे साल की कंजम्पशन उठाऊंगा, एनुअल कंजम्पशन, और उसको डिवाइड करूंगा 52 से। वीकली निकाल रहा हूं यहां पर, यहां वीकली दिए तो 52, तो मेरे पास एवरेज कंजम्पशन पर वीक आ जाएगी, एवरेज कंजम्पशन पर वीक। अब यहां पर एवरेज कंजम्पशन पर वीक है 50 यूनिट्स, तो बताइए 50 यूनिट एवरेज कंजम्पशन आई है 52 से डिवाइड करके, तो एनुअल कंजम्पशन कितनी रही होगी? 52 मल्टीप्लाई बाई 50, 2600 किलोग्राम या यूनिट्स जो भी बोले क्वेश्चन वो। तो इन क्वेश्चन के अंदर जिसमें नॉर्मल कंजम्पशन दी जाती है, नॉर्मल कंजम्पशन, जैसे नॉर्मल कंजम्पशन पर वीक दी है, तो इसे 52 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास annual requirement of raw material आ जाएगी। अगर मान लो ये पर डे होता, पर डे, तो 365 से मल्टीप्लाई कर देते तो annual requirement of raw material आ जाती। तो क्वेश्चन के अंदर आपसे ईओक्यू भी पूछा जाएगा, इसमें आपको ध्यान रखना है अगर नॉर्मल कंजम्पशन दी हुई है तो annual requirement of raw material आप नॉर्मल कंजम्पशन के थ्रू निकालेंगे। इसमें एग्जामिनर आपको फंसाने की कोशिश करेगा, वो कैसे जरा देखिए। Shri Ram enterprises manufacture special product Z, एक फिनिश गुड जेड बनाते हैं। The following particulars were collected for the year. Monthly demand of Z 1000 unit है। अब बच्चा क्या करेगा, इसको पढ़ते के साथ में मल्टीप्लाई बाई 12 करके कह देगा, इसका मतलब पूरे साल में 12000 यूनिट चाहिए। और यहां पर नॉर्मल कंजम्पशन दी हुई है रॉ मटेरियल की, तो दो जगह पर आपको ए निकालने का ऑफर मिल रहा है। आपको हमेशा नॉर्मल कंजम्पशन से निकालना है। आईसीआई स्टडी में नॉर्मल कंजम्पशन से एनुअल रिक्वायरमेंट निकालेगा। तो किसी भी क्वेश्चन में अगर नॉर्मल कंजम्पशन दी हुई है तो एनुअल रिक्वायरमेंट आप उसी से निकालेंगे। ठीक है, अब हमारे पास देखिएगा क्वेश्चन क्या है। एक तो इसके अंदर ये पॉइंट मिलेगा आपको, <clears throat> मंथली डिमांड ऑफ जेड यहाँ पर हम इग्नोर कर देंगे क्योंकि नॉर्मल कंजम्पशन दिए। Cost of placing an order hundred rupees है, वो आ गया। इन्वेंट्री की कैरिंग कॉस्ट फिफ्टीन परसेंट है, ठीक है। Reorder period four to six week है, तो चार मिनिमम हो गया, मैक्सिमम सिक्स, एवरेज फाइव वीक हो गया। मिनिमम कंजम्पशन पच्चीस है, मैक्सिमम सेवेंटी फाइव है, एवरेज फिफ्टी यूनिट्स है। कॉस्ट ऑफ मटेरियल सौ रुपये है, कैरिंग कॉस्ट पंद्रह परसेंट थी, तो कैरिंग कॉस्ट थी फिफ्टीन रुपीज हो जाएगी। अब हमारे पास क्वेश्चन ने सबसे पहले कहा है रीऑर्डर क्वांटिटी बताइए। हमसे कभी भी रीऑर्डर क्वांटिटी पूछेगा तो हम ईओक्यू निकाल के बताएंगे। तो हमारे पास रीऑर्डर क्वांटिटी यानी EOQ two A O divide by C under root. तो टू में जो ए की मल्टीप्लाई करनी है वो कैसे निकालेंगे, नॉर्मल कंजम्पशन पर वीक है तो पूरे साल की कंजम्पशन आपके पास आ गई twenty six hundred, twenty six hundred multiply by ordering cost है इसकी सौ, कैरिंग कॉस्ट है इसकी फिफ्टीन, अंडर रूट, सोल्व कर लीजिए, ये आपके पास वन एटी सिक्स यूनिट आ जाएगी। ओके, तो हमारे पास रीऑर्डर क्वांटिटी आ गया वन एटी सिक्स यूनिट। इसके बाद में क्वेश्चन आपसे कह रहे हैं अगर सप्लायर फिफ्टीन हंड्रेड यूनिट लेने पर पांच परसेंट डिस्काउंट देता है तो क्या ये वर्थ एक्सेप्टिंग है या नहीं। तो डिस्काउंट वाला क्वेश्चन आ गया, हम चेक कर लेंगे। वन एटी सिक्स यूनिट और पंद्रह सौ यूनिट खरीदते हैं तो पूरे साल में कितनी खरीदनी है, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। अभी सौ रुपए की है, डिस्काउंट पांच परसेंट मिलने के बाद नाइन्टी फाइव की रह जाएगी। तो दोनों की परचेज कॉस्ट, फिर दोनों की ऑर्डरिंग कॉस्ट और दोनों की कैरिंग कॉस्ट ले लीजिए। ऑर्डरिंग कॉस्ट में ध्यान रखना है number of order round off होने चाहिए। तो यहाँ थर्टीन पॉइंट नाइन सेवन आ रहे थे तो फोर्टीन कर दिया, यहाँ वन पॉइंट सेवन टू आ रहे थे तो दो ऑर्डर कर दिया हमने, राउंड ऑफ कर दिए। पॉजिटिव राउंड ऑफ करेंगे हमेशा। <clears throat> Carrying cost half of R O Q multiply by C, यहाँ फिफ्टीन परसेंट ऑफ वन हंड्रेड होगा और यहाँ half of R O Q multiply by C fifteen percent of ninety five होगा। प्राइस चेंज होगा तो कैरिंग कॉस्ट भी बदल जाएगी। अब दोनों का टोटल कर लीजिए और देख लीजिए डिस्काउंट वर्दी है या नहीं। तो यहाँ पर ये टू सिक्सटी टू है, ये फिफ्टी सेवन, तो डिस्काउंट एक्सेप्टेबल होगी। फिर इसके बाद में इन्होंने पूछा है R O L, minimum level, maximum level और एवरेज स्टॉक बताओ। सबके फॉर्मूले लग जाएंगे। आर ओ एल के लिए maximum consumption maximum lead time, minimum के लिए R O L minus normal consumption normal lead time, maximum stock के लिए R O L plus R O Q minus minimum consumption minimum lead time और एवरेज स्टॉक के लिए maximum minimum stock divide by two कर दीजिए और क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। इसमें ये बात ध्यान रखने लायक थी कि अगर कभी भी नॉर्मल यूसेज देगा तो एनुअल रिक्वायरमेंट नॉर्मल यूसेज से ही निकाली जाएगी। बीबीक्यू सिक्स ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसके अंदर ईओक्यू के सारे के सारे पॉइंट कवर हो जाते हैं। Aditya limited produces a product EXC, एक EXC फिनिश गुड्स है जिसे हम बनाते हैं using a raw material D, raw material D का इस्तेमाल करते हैं। तो हमें क्वेश्चन जो बनाना है वो रॉ मटेरियल डी के लिए बनाना है। Okay, to produce one unit of EXC, finished goods की एक यूनिट बनाने के लिए टू किलोग्राम डी की इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, as per the sale forecast conducted by the company it will be able to sell one thousand units of EXC in the coming year. तो हमारी जो सेल होनी है EXC की यानी फिनिश्ड गुड्स की वो टेन थाउजेंड यूनिट्स होनी है। Following is the information regarding the raw material D. अब डी रॉ मटेरियल के लिए बात बता रहे हैं, कह रहे हैं हमारी जो आरओक्यू है, the reorder quantity is 200 kilogram less than the EOQ। तो हमारा जो आरओक्यू है वो ईओक्यू से 200 किलोग्राम कम है। तो आप अगर ईओक्यू निकाल लेंगे तो आरओक्यू भी निकल कर आ जाएगा। ठीक है, maximum consumption per day 20 kilograms ज्यादा है एवरेज कंजम्पशन पर डे से। तो एवरेज कंजम्पशन जितनी भी आएगी उससे 20 किलोग्राम प्लस करोगे तो मैक्सिमम कंजम्पशन आ जाएगी आपके पास। ठीक है, there is an opening stock of 1000 kilogram, हमारे पास 1000 किलोग्राम का ओपनिंग स्टॉक रॉ मटेरियल का अवेलेबल है। Time required to get raw material from supplier four to eight days है, तो ऑन एन एवरेज सिक्स डेज हो गए, minimum four maximum eight, on an average six. Purchase price 125 है। ठीक है, opening stock of 900 unit of finished goods available है हमारे पास, तो हमारे पास 900 unit opening stock finished goods की भी रखी हुई है। Rate of interest charge by bank on cash credit facility 13.76% है, ये कैरिंग कॉस्ट के लिए काम में आता है जहां भी इंटरेस्ट रेट दिया हो। To place an order the company has to incur 720 on paper and documentation work, ये ऑर्डरिंग कॉस्ट आ गई आपकी। From the following information find out in relation to raw material D. D के लिए आपको आरओक्यू निकालना है, reorder level, maximum, minimum, average stock, और आपको बताना है कि हम ईओक्यू फॉलो नहीं कर रहे तो उससे हमारे प्रॉफिट पे क्या फर्क पड़ेगा। तीन सौ चौसठ दिन लेकर क्वेश्चन आपको करना है। ओके जी, सबसे पहले हमें चाहिए इसमें annual requirement of raw material. इसमें देखिएगा क्वेश्चन ने दिया है कि फिनिश्ड गुड्स की टेन थाउजेंड यूनिट की सेल है, सेल ऑफ फिनिश्ड गुड्स है टेन थाउजेंड यूनिट। ओके, आपके पास पहले से ही नौ सौ यूनिट रखी हुई है फिनिश गुड्स की, तो हम माइनस ओपनिंग स्टॉक हमारे पास रखा हुआ है नौ सौ यूनिट का, क्लोजिंग स्टॉक की कोई बात नहीं बताई तो इग्नोर कर दिया। तो इसका मतलब हमें कितनी यूनिट इस बार बनानी पड़ेंगी, तो हमें 9100 यूनिट्स ऑफ फिनिश्ड गुड्स बनानी पड़ेंगी। ठीक है, अब बताइए फिनिश्ड गुड्स बनाने में रॉ मटेरियल कितना लगता है, तो रॉ मटेरियल लगता है दो किलोग्राम, तो हमारी कंजम्पशन पर यूनिट कंजम्पशन पर यूनिट हमारे पास दो किलोग्राम है, तो बताइए एनुअल कंजम्पशन कितनी होने वाली है आपकी? एनुअल कंजम्पशन होने वाली है अट्ठारह हजार दो सौ किलोग्राम। ठीक है, तो पूरे साल में अट्ठारह हजार दो सौ किलोग्राम कंज्यूम होगा। क्वेश्चन कह रहे हैं हमारे पास रॉ मटेरियल का भी ओपनिंग स्टॉक है वन थाउजेंड किलोग्राम, तो इसका भी ओपनिंग स्टॉक रखा हुआ है आपके पास वन थाउजेंड किलोग्राम, तो आपको खरीदना कितना पड़ेगा? सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड किलोग्राम। ये जो आपको पूरे साल में परचेज करना है, इस परचेज को ही हम बोलते हैं ए। ए का मतलब annual requirement of raw material to be purchase. तो रॉ मटेरियल जो आपको परचेज करना है उसे ए बोलते हैं। तो ए हमारा सत्रह हजार दो सौ निकल कर आएगा। ये एक तरीके से बजटरी कंट्रोल का टच दे दिया इन्होंने। बजटरी कंट्रोल में हम पहले निकालते थे प्रोडक्शन बजट, फिर निकालते थे कंजम्पशन और फिर निकालते थे परचेज। तो वही सीक्वेंस यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, अब हमारे पास ए निकल कर आ गया सत्रह दो सौ। हमारे पास ऑर्डरिंग कॉस्ट है सात सौ बीस रुपये, हमारे पास कैरिंग कॉस्ट आ जाएगी एक सौ पच्चीस का थर्टीन पॉइंट सेवन सिक्स। क्वेश्चन ने कहा है हमारा R O Q E O Q से टू हंड्रेड किलोग्राम कम है, तो जो भी ई ओ क्यू आएगा उसमें से दो सौ किलोग्राम माइनस कर देंगे। तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट थी R O Q, E O Q में से टू हंड्रेड किलोग्राम माइनस कर दो, टू मल्टीप्लाई बाई ए हो गया सत्रह दो सौ, ऑर्डरिंग कॉस्ट कैरिंग कॉस्ट, हमारा आंसर इसका निकल कर आया बारह सौ। दो सौ किलोग्राम उसमें से माइनस करो तो इसका मतलब हम वन थाउजेंड किलोग्राम का ऑर्डर प्लेस करते हैं। ठीक है, पॉइंट नंबर वन। इसके बाद क्वेश्चन ने आपको दिया है स्टॉक लेवल्स पूछे हैं सारे। तो स्टॉक लेवल्स के लिए हमें चाहिए एक तो minimum lead time, maximum lead time और एवरेज लीड टाइम। मिनिमम फोर है, मैक्सिमम एट है, एवरेज सिक्स हो गया। ठीक है, अब दूसरा हमें चाहिए कंजम्पशन। तो कंजम्पशन क्वेश्चन ने कहा है कि हमारी जो एवरेज कंजम्पशन पर डे है उससे 200 किलोग्राम ज्यादा मैक्सिमम है। ओके, और पूरे साल में कितने दिन है? 364। तो हमारे पास अब जो हमारी कंजम्पशन है, पहले आप एक दिन की एवरेज कंजम्पशन निकालो। तो मुझे बताइए कंजम्पशन निकालने के लिए किससे डिवाइड करेंगे, <clears throat> सत्रह हजार दो सौ से या अट्ठारह हजार दो सौ से? कंजम्पशन कौन सी है? कंजम्पशन अट्ठारह हजार दो सौ है। तो इस क्वेश्चन के अंदर सबसे मजेदार बात यह है कि ईओक्यू तो निकलेगा परचेज पर और स्टॉक लेवल्स निकलेंगे कंजम्पशन पर, ऐसा कोई और क्वेश्चन बना हुआ नहीं है। तो 18,200 किलोग्राम पूरे साल में कंजम्पशन है, तो एक दिन की कंजम्पशन 50 यूनिट्स हो गई, 50 किलोग्राम। अब मैक्सिमम कंजम्पशन कह रहा है कि ये हो गई एवरेज, मैक्सिमम कंजम्पशन कह रहा है कि मैं एवरेज से 20 किलोग्राम ज्यादा हूं, तो मैक्सिमम कंजम्पशन हो गई 70 किलोग्राम। अब मिनिमम कंजम्पशन निकालनी है, तो average consumption equals to maximum plus minimum divided by two.
एवरेज है 50, मैक्सिमम है 70, 2 सामने गया मल्टीप्लाई हो गया 100, 100 में से 70 माइनस हुआ 30, तो मिनिमम कंजम्पशन हमारे पास 30 आ गई। तो मिनिमम 30, एवरेज 50, मैक्सिमम 70 कंजम्पशन आ गई। सारे स्टॉक लेवल्स हमारे पास अब निकल जाएंगे। तो हमारे पास ROL, maximum, minimum, average stock सारे निकल जाएंगे। ये कैलकुलेशन हमारे पास आ गई है। लास्ट में क्वेश्चन ने पूछा है आपसे, calculate the impact on profitability of the company by not ordering EOQ। चक्कर क्या है, ईओक्यू आया है 1200 किलोग्राम, लेकिन हम जो ऑर्डर फॉलो कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं आरओक्यू 1000 किलोग्राम। तो हम देखेंगे 1200 किलोग्राम पर ऑर्डरिंग कैरिंग कॉस्ट कितनी है, फिर देखेंगे 1000 किलोग्राम पर ऑर्डरिंग कैरिंग कॉस्ट कितनी है, जो डिफरेंस आएगा वो एक्स्ट्रा कॉस्ट हमारी लग जाएगी। तो सबसे पहले 1000 किलोग्राम पर A divided by 1000 kilogram, 18 order हो गए, ऑर्डरिंग कॉस्ट आ गई। फिर half of R O Q into C carrying cost आ गई, ठीक है। 1200 किलोग्राम पर A divide by 1200 unit, number of order आ गए राउंड ऑफ 15, ऑर्डरिंग कॉस्ट आ गई, कैरिंग कॉस्ट आ गई। तो 1000 किलोग्राम पे खर्चा है 21560 और ईओक्यू पे खर्चा है 21120, तो 440 रुपए आपके एक्स्ट्रा लग रहे हैं। तो आपके प्रॉफिट पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा होगा, आपका प्रॉफिट 440 रुपए से कम आ रहा होगा। तो इसी को एक्स्ट्रा कॉस्ट बोलते हैं, इसी को आप बोलते हैं कि हमारी प्रॉफिट पे कितना फर्क पड़ेगा। एक है हमारे पास BBQ7, ये 10 नंबर का क्वेश्चन है, 3 बार एग्जाम में पूछा गया है, डिट्टो पूछा जाता है, क्वेश्चन बहुत आसान है, देखेगा। A company manufacture a product from a raw material which is purchased at rupees 80 per kg, 80 रुपए का प्राइस है किसी प्रोडक्ट का। The company incurs handling cost 370 plus freight 380 per order. तो एक ऑर्डर पर हमारे 370 प्लस 380, 750 रुपए खर्च होते हैं, ये ऑर्डरिंग कॉस्ट आ गई। फिर कह रहे हैं incremental carrying cost of inventory of raw material is 0.25 per kg per month. In addition cost of working capital finance on the investment in inventory. ये जो लिखा होता है वर्किंग कैपिटल फाइनेंस, यानी वर्किंग कैपिटल में हमारा जो पैसा लगा हुआ है उस पर जो खर्चा आ रहा है, यानी इंटरेस्ट आ रहा है। वर्किंग कैपिटल का मतलब होता है current assets minus current liabilities. तो कह रहे हैं हम वर्किंग कैपिटल में किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं जो पैसा इन्वेस्टमेंट फंसा हुआ है स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल में। तो रॉ मटेरियल में जो पैसा फंसा हुआ है उस पर हमारा खर्चा 12 रुपए पर एनम आ रहा है। तो कह रहे हैं कैरिंग कॉस्ट हमारे पास 25 पैसे पर केजी पर मंथ है, इसके अलावा इंटरेस्ट का खर्चा 12 रुपए है। तो कैरिंग कॉस्ट में दो खर्चे होते हैं, एक होता है स्टोरेज और एक होता है इंटरेस्ट। कई बार क्वेश्चन सीधा सीधा देता है, इसमें एक बात को घुमा फिरा के कहा गया है। अगर आप देखेंगे तो ऑर्डरिंग कॉस्ट भी इसमें कैसे दी गई है, 370 प्लस 380, तो जोड़कर 750 हमें निकालना पड़ेगा। ऐसे ही कैरिंग कॉस्ट भी इसमें कैसे निकलेगी, बारह रुपए तो हो गया इंटरेस्ट, 25 पैसे पर केजी पर मंथ स्टोरेज होगी, तो 25 पैसे पर केजी पर मंथ है, हमें एनुअल चाहिए होता है, 25 पैसे पर केजी पर मंथ, तो पूरे साल के हो गए तीन रुपए, तो दोनों को जोड़ा तो पूरे साल के पंद्रह रुपए पर यूनिट पर एनम हमारे पास आ गया। ये हमारी आ गई सी, तो सी निकल कर आ गया, ओ निकल कर आ गया। अब ए भी आपसे निकलवाएंगे। ये annual production of the product is one lakh unit, जो हमारा प्रोडक्शन है वो एक लाख यूनिट है फिनिश गुड्स का। 2.5 units obtain from 1 KG of raw material, एक किलोग्राम रॉ मटेरियल से ढाई यूनिट बनती है, तो बताइए एक लाख यूनिट बनाने में कितना मटेरियल लगेगा। ढाई यूनिट बनती है एक केजी से, तो 40,000 किलोग्राम रॉ मटेरियल से आपके पास एक लाख यूनिट बन पाएंगी। ये हमारे पास आ गया रॉ मटेरियल ए, चालीस हजार किलोग्राम ए लगेगा जिससे हमारे पास वन लाख यूनिट आएंगी। तो हमारे पास ओ आ गया, सी आ गया, हमारे पास ए आ गया, तीनों चीजें आ गई। अब क्वेश्चन ने पूछा है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बताओ, तो two A O divide by C दो हजार किलोग्राम आ गया, ठीक है जी। दूसरा कह रहा है बताओ कितने फ्रीक्वेंटली ऑर्डर प्लेस करने चाहिए। <clears throat> तो ऑर्डर फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कितने दिन में एक ऑर्डर प्लेस करना है। क्वेश्चन ने हमें 360 दिन ऐसा कुछ नहीं बोला, ठीक है। इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, हम निकालते हैं पूरे साल में कितने नंबर ऑफ ऑर्डर्स हैं। 40,000 किलोग्राम मंगवाना है, एक बार में 2000 किलो मंगवा रहे हो आप, या आगे 2000, तो आपके नंबर ऑफ ऑर्डर हो गए 20, ठीक है। 365 दिन में 20 ऑर्डर दे रहे हो, यानी कि 18 दिन में एक ऑर्डर प्लेस करते हो। तो ऑर्डर फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है, इसको बोलते हैं ऑर्डर फ्रीक्वेंसी, इसको बोलते हैं time interval between two orders, और इसको ऑर्डर शेड्यूल भी बोलते हैं। ऑर्डर शेड्यूल कि भाई आप कितने दिन में ऑर्डर प्लेस करते हो, तो 18 दिन में हम एक ऑर्डर प्लेस करते हैं। इसको ऑर्डर फ्रीक्वेंसी, ऑर्डर शेड्यूल और ऑर्डर के बीच में इंटरवल भी बोला जाता है। इन तीनों एक ही चीज का नाम है, ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब इसका लास्ट पॉइंट बहुत अच्छा है, वो देखिए जरा। If company propose to rationalize placement of order on quarterly basis, quarterly basis का मतलब हम अगर एक साल में सिर्फ चार ऑर्डर दें, हर क्वार्टर में एक ऑर्डर, तो बताइए अगर आप एक साल में चार ऑर्डर देंगे, चालीस हजार किलोग्राम आपको मंगवाना है पूरे साल में, फोर्टी थाउजेंड के जी, तो एक ऑर्डर में कितना मंगवाएंगे, दस हजार किलोग्राम, टोटल चालीस हजार किलोग्राम चाहिए आपको। तो अगर आप एक साल में चार ऑर्डर दोगे, हर क्वार्टर में एक ऑर्डर, तो टेन थाउजेंड किलोग्राम मंगवाओगे। ईओक्यू के हिसाब से कितना आना चाहिए, टू थाउजेंड किलोग्राम, ठीक है।
What percentage of discount in the price of raw material should be negotiated? तो हमें कितने परसेंट डिस्काउंट मांगनी चाहिए? तो पहले हमें डिस्काउंट बताता था हर क्वेश्चन में कि आपको चार परसेंट डिस्काउंट मिले तो एक्सेप्ट करोगे या नहीं, पांच परसेंट डिस्काउंट मिले तो एक्सेप्ट करोगे या नहीं। इस क्वेश्चन में डिस्काउंट आपसे पूछी जाएगी। तो बड़ा सिंपल सा तरीका है, आपको निकालनी है कि एक्स्ट्रा कॉस्ट आपकी कितनी लगेगी। ये हो गया EOQ two thousand kilogram और एक हो गया हमारे पास क्वार्टरली वाला, क्वार्टरली टेन थाउजेंड किलोग्राम। ठीक है, डिस्काउंट हमें पता नहीं है, हमें निकालनी है, तो आपको सिंपली एक्स्ट्रा कॉस्ट निकालनी है कितनी लगेगी। देखिए ऑर्डरिंग कॉस्ट फोर्टी थाउजेंड किलोग्राम मंगवाना है, एक बार में दो हजार किलोग्राम, बीस ऑर्डर हो गए, एक ऑर्डर के सात सौ पचास, पंद्रह हजार हो गई ऑर्डरिंग कॉस्ट। यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड मंगवाना है, एक बार में टेन थाउजेंड, तो चार ऑर्डर हो गए, चार ऑर्डर पहले बोले हुए भी हैं आपको, तो इसका खर्चा हो गया तीन हजार। ठीक है, कैरिंग कॉस्ट की बात करें तो half of R O Q multiply by C पंद्रह रुपये आ जाएगा आपके पास, तो ये आ गया फिफ्टीन थाउजेंड। यहां पर हाफ ऑफ आर ओ क्यू, यहां भी फिफ्टीन रहेगा। उसका रीजन क्या है कि सर हर बार तो आप बदलते हो, <clears throat> वहां पर हमें डिस्काउंट दी होती थी, यहां हमें डिस्काउंट पता ही नहीं है। जब तक आपको डिस्काउंट नहीं पता आप कैरिंग कॉस्ट को नहीं बदल सकते। तो ये आपके पास आ जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो बताइए यहां खर्चा कितना था, तीस, यहां खर्चा कितना है सेवेंटी एट। बताइए आपकी कॉस्ट कितनी बढ़ गई, हमारी कॉस्ट अड़तालीस हजार रुपये बढ़ गई। तो आपको डिस्काउंट भी कितनी मिल जाए, अगर अड़तालीस हजार की अगर आपको डिस्काउंट मिल जाए तो आप सेटिस्फाई हो जाएंगे। तो हमें फोर्टी एट थाउजेंड की डिस्काउंट चाहिए। अब जो हमारा प्राइस है वो है अस्सी रुपये पर केजी। ठीक है, अड़तालीस हजार की डिस्काउंट चाहिए, कितने किलोग्राम रॉ मटेरियल खरीदोगे, फोर्टी थाउजेंड, यानी एक किलोग्राम रॉ मटेरियल पर आपको डिस्काउंट चाहिए एक रुपये बीस पैसे। एक रुपये बीस पैसे की आपको डिस्काउंट वन के जी पे चाहिए। क्वेश्चन ने हमसे परसेंटेज ऑफ डिस्काउंट पूछा है, तो परसेंटेज बता दो। तो एक रुपये बीस पैसे की डिस्काउंट चाहिए, अस्सी रुपये का एक किलोग्राम है, तो एक रुपये बीस पैसे की डिस्काउंट अस्सी रुपये के सामान पे चाहिए, तो वन पॉइंट फाइव परसेंट डिस्काउंट आपको चाहिए। तो ये दस नंबर पे पूछा जाता है क्वेश्चन, बड़ा सिंपल होता है। आपको सिंपली अपना क्या निकालना है, एक्स्ट्रा कॉस्ट निकालनी है, कितनी लगेगी, जितनी एक्स्ट्रा कॉस्ट लग चाहिए उतनी हम डिस्काउंट सामने वाले से मांग लेंगे। इससे ऊपर डिस्काउंट मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, इससे कम नहीं मिलनी चाहिए। ठीक है, एक क्वेश्चन आता है बीबीक्यू एट, बड़ा फेमस क्वेश्चन है, बड़ा आसान भी है, ये बहुत सिंपल है। इसके अंदर क्या होगा, आपको मल्टीपल क्वांटिटी दी जाएगी और मल्टीपल प्राइस दिए जाएंगे। आपसे कहा जाएगा कि आपको ऑप्टिमम स्टॉक लेवल देना है। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन रहता है, क्वेश्चन देखते हैं। EXC Limited had received an offer of quantity discount on its order of material as under. तो हमारे पास क्वांटिटी डिस्काउंट ऑफर है। अब देखिए कैसे आपके पास आएगा, चार पांच केस दे देगा आपको। कह रहा है ट्वेल्व हंड्रेड का प्राइस लगेगा, अगर लेस देन 500 ऑर्डर होगा तो, तो इसका मतलब अगर मैं रेंज की बात करूं, हमारी रेंज कितनी हो गई, वन टन से लेकर 499 टन तक कुछ भी ऑर्डर दोगे तो बारह सौ रुपए का रेट आपको लगेगा, ठीक है। इसके बाद में कह रहे हैं 500 एंड लेस देन 1000 अगर आप ऑर्डर देते हो तो 1180 लगेगा, यानी कि 500 या उससे ऊपर लेकिन 1000 से कम, तो 999 तक का आपका ऑर्डर है तो 1180 लगेगा। फिर 1000 से लेकर अगर आप वन ट्रिपल नाइन तक ऑर्डर देते हैं तो ये रेट, 2000 से लेकर अगर आप टू ट्रिपल नाइन तक ऑर्डर देते हैं तो ये रेट, और फिर आप 3000 से लेकर अब आप ऑर्डर देते हैं तो आपके पास ये रेट लगेगा, ठीक है। <clears throat> अब इसके अंदर आईसीआई ने क्या किया हुआ है, आईसीआई बोला ये जो हमारी रेंज है इसमें से हम एक रैंडम आरओक्यू लेंगे जो पूरी की पूरी हमारी सीरीज को रिप्रेजेंट लेगा। तो इस पूरे में से कोई एक आरओक्यू हमें लेना है। तो आईसीआई ने रूल दिया जो पहले वाली रेंज है, जो फर्स्ट रेंज है, उसका हाईएस्ट राउंड ऑफ नंबर लो, हाईएस्ट राउंड ऑफ। तो पहली रेंज है वन से लेकर 499 तक, तो इसका हाईएस्ट राउंड ऑफ है 400। 400 से ऊपर कोई राउंड ऑफ नहीं है, उसके बाद तो 500 होता, तो 500 तो है नहीं। बोले और उसके बाद की जितनी भी रेंज है उसका इनिशियल लेवल लो, इनिशियल। तो इसमें 500, 1000, 2000, 3000। तो रेंज का हमें एक आरओक्यू लेना है रिप्रेजेंटेटिव। आरओक्यू <clears throat> जो रिप्रेजेंटेटिव लेंगे वो कैसे लेंगे, पहली वाली रेंज का हाईएस्ट राउंड ऑफ, बाकी सबका इनिशियल लेवल जो होगा उसे ले लेंगे। तो हम यहाँ पे ले लेंगे ऑर्डर साइज 400, 500, 1000, 2000 और 3000। ये हमारे ऑर्डर साइज हो गए जो पूरी पूरी रेंज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन कह रहा है एनुअल रिक्वायरमेंट जो है हमारी वो 5000 टन है, ऑर्डरिंग कॉस्ट बारह सौ रुपये है, कैरिंग कॉस्ट 20% है, आपको मोस्ट इकोनॉमिकल परचेज लेवल निकालना है। तो हम इन सब की ऑर्डरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट और परचेज कॉस्ट निकालेंगे, सबका टोटल करेंगे, चेक करेंगे किसका सबसे सस्ता है। तो ordering cost, carrying cost, purchase cost ये तो आसान है। मेन ये जो ऑर्डर साइज ये लेते हैं ये कैसे लेते हैं वो समझना जरूरी है। फर्स्ट रेंज का हाईएस्ट राउंड ऑफ और उसके बाद में लोएस्ट राउंड ऑफ जो होंगे, तो पहले तो हो गया 400, फिर सबके इनिशियल लेवल 500, 1000, 2000, 3000 उठा लेंगे। सबसे सस्ता कौन सा नजर आ रहा है, 5922 सबसे सस्ता है। तो हमारे पास 1000 यूनिट का ऑर्डर साइज सबसे सस्ता हो गया, वो मोस्ट इकोनॉमिकल परचेज लेवल हो गया, ठीक है जी। इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन आईसीआई इसमें कई बार पूछता है, कई बार नहीं पूछता। कहता है आपका आंसर क्या होगा अगर कोई डिस्काउंट नहीं है और प्राइस पंद्रह सौ रुपए है। तो अगर कोई डिस्काउंट नहीं है और प्राइस पंद्रह सौ है तो हम ईओक्यू लगा देंगे।
Two multiply by annual requirement five thousand, ordering cost twelve hundred, carrying cost है ट्वेंटी परसेंट ऑफ प्राइस और प्राइस कह रहे हैं पंद्रह सौ रुपये। तो ईओक्यू निकालिए, जो आंसर आएगा वो हमारा मोस्ट इकोनॉमिकल परचेज लेवल होगा। तो यहाँ पर ईओक्यू निकाल के दिखा देंगे, टू हंड्रेड टन्स आ जाएगा हमारा। तो ये हमारे पास सारे क्वेश्चन हैं जो ईओक्यू और स्टॉक लेवल से जुड़े हुए हैं, ठीक है। यहाँ तक के ही क्वेश्चंस हैं जो बैक टू बैक एग्जाम में देखे गए हैं। ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट पूरा पार्ट है। B Q, B B Q one, B B Q two, three, four, five, six और ये आपके पास बी बी क्यू एट तक चलता है। बी बी क्यू एट तक वाले क्वेश्चन एग्जाम में बैक टू बैक पूछे जाते हैं। इनकी अच्छे से, बहुत ज़्यादा अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा, राइटिंग में करेंगे तो बेहतर होगा। इसके बाद हमारे पास दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में कभी भी सीधे दस नंबर में पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले आता है बी बी क्यू नाइन, देखिएगा आईपीएल लिमिटेड। अब बी बी क्यू नाइन और बी बी क्यू टेन ये सेफ्टी स्टॉक के ऊपर है दोनों क्वेश्चन। दोनों क्वेश्चन में सेफ्टी स्टॉक की बात होगी, बहुत सिंपल है क्वेश्चन पढ़ते हैं। IPL limited use a small casting in one of its finished product. The casting is purchase from foundry, कोई लेना देना नहीं इससे। IPL limited purchase 54,000 casting per year at 800 per casting. तो हमारी जो एनुअल रिक्वायरमेंट है वो 54,000 कास्टिंग की है। एक बच्चा ओम सिंह कह रहे हैं कि सर एसएम का रिवीजन कब होगा? बेटा Telegram पे कनेक्टेड रहिए, उस पर हम अपडेट कर देंगे। अभी एफएम के COSTING के बूस्टर के एक दो लेक्चर बचे हुए हैं, उसके बाद एसएम का आएगा। हाँ जी, तो आईपीएल लिमिटेड पूरे साल में जो परचेज करती है वो 54,000 कास्टिंग आपके पास करती है, ठीक है। ये annual requirement of raw material आ गया। आठ सौ रुपये पर कास्टिंग प्राइस है। Casting are use evenly throughout the year. Evenly throughout the year का मतलब होता है कि पूरे साल डेली कंजम्पशन एक जैसी होगी, यानी ऐसा नहीं है कि मैक्सिमम कंजम्पशन कुछ और है, मिनिमम कंजम्पशन कुछ और है, तो पूरे साल की कंजम्पशन एक बराबर होगी। Of the year in the production process on 360 days per year, 360 दिन का पूरा साल है, तो आपको 54,000 कास्टिंग पूरे साल में इस्तेमाल करनी है 360 डेज में। तो एक दिन में आपके पास 150 कास्टिंग की जगह यूनिट लिख देता हूं, 150 यूनिट आप डेली की कंज्यूम करोगे, ठीक है। आगे क्वेश्चन कह रहा है the company estimate that it cost 9000 to place single purchase order, ordering cost आ गई, and 300 carrying cost per unit per annum, ये हमारे पास कैरिंग कॉस्ट आ गई। तो annual requirement 54,000, ordering cost 9,000, 300 carrying cost आ गई। सबसे पहले पूछा है ईओक्यू निकालो, बड़ा सिंपल आ गया, 2 multiply by annual requirement 54, ordering cost 9,000, carrying cost 300, 1800 casting या यूनिट्स हमारे पास ईओक्यू आ गया। ये तो सिंपल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं।
आगे कह रहे हैं the high carrying cost result from the need to keep the casting in carefully controlled temperature and humidity condition and from the high cost of insurance. तो हाई कैरिंग कॉस्ट किस लिए आ रही है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं होता, ठीक है। कह रहे हैं delivery from the foundry generally takes six days, तो जनरली यानी एवरेज, तो एवरेज हमारे छह दिन लगते हैं, but it can take as much as ten days, ज्यादा से ज्यादा हमारे दस दिन लग सकते हैं, दस दिन से ऊपर हमारे नहीं लगेंगे, ठीक है। अब यहां पर क्वेश्चन ने क्या किया है, क्वेश्चन ने दिया है days of delivery time and percentage of their occurrence. तो किस किस दिन कितने परसेंट चांस है कि सामान डिलीवर होगा, उसकी कहानी सुनाइए। इस परसेंटेज का बहुत बड़ा रोल है, बड़े आराम से देखिएगा। कह रहे हैं छह दिन में सामान डिलीवर हो जाएगा, इसके पिछहत्तर परसेंट चांस हैं। अब आपसे एक डॉक्टर कहता है कि किसी के बचने के पिछहत्तर परसेंट चांस हैं, तो आप बता सकते हैं रिस्क कितने परसेंट है, इसका मतलब पच्चीस परसेंट रिस्क है। तो छह दिन में सामान आ जाएगा, पिछहत्तर परसेंट इसके चांस हैं, लेकिन पच्चीस परसेंट अभी भी आपके ऊपर रिस्क चल रहा है, ठीक है। अब कह रहे हैं सातवें दिन सामान आ जाएगा, इसके दस परसेंट चांस हैं। तो देखो छठे दिन आ जाएगा सामान, पिछहत्तर परसेंट चांस, सातवें दिन आ जाएगा दस परसेंट चांस, तो आपके पास ओवरऑल चांस कितने हो गए सातवें दिन तक, एटी फाइव परसेंट। तो आपके पास यहां पर एटी फाइव परसेंट चांस बन जाते हैं, तो भी फिफ्टीन परसेंट रिस्क रहेगा। ओके, फिर आठवें दिन सामान आने के चांस हैं पांच परसेंट। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ते जाएंगे सामान आने के चांस बढ़ते जाएंगे। तो ये जितने भी दे रहे हैं ना दस पांच पांच पांच, ये आपके टाइम को बढ़ा रहे हैं, ये पूरा जोड़ोगे तो सौ परसेंट हो जाएगा। सौ परसेंट का मतलब है कि दसवें दिन तक सामान गारंटीड आ जाएगा। ऊपर क्वेश्चन में क्या लिखा है, जनरली छह दिन लगते हैं, ज्यादा से ज्यादा दस दिन लगेंगे। तो ये आपको बता रहे हैं कि कैसे कैसे हमारे पास परसेंटेज बढ़ती चली जाएगी। तो जैसे ही आप दसवें दिन पे पहुंचोगे तो हंड्रेड परसेंट गारंटीड सामान आपके पास आ चुका होगा, यानी कि छठे दिन आ जाएगा पिछहत्तर परसेंट चांस है, सातवें दिन आने में दस परसेंट चांस और बढ़ गए, तो पिचासी परसेंट चांस है सातवें दिन तक आ जाएगा, अभी भी पंद्रह परसेंट रिस्क है। आठवें दिन तक सामान आ जाएगा, इस बात की परसेंटेज और बढ़ गई, पिछहत्तर परसेंट प्लस दस प्लस पांच, तो यानी कि नाइन्टी परसेंट चांस है कि आठवें दिन तक सामान आ जाएगा, या तो छठे दिन या तो सातवें दिन, वरना आठवें दिन तो आ ही जाएगा, अभी भी दस परसेंट रिस्क है। इसके बाद में नौवें दिन सामान आ जाएगा, इसके चांस और पांच परसेंट बढ़ जाते हैं, तो यहां पर नाइन्टी फाइव परसेंट चांस है कि नौवें दिन तक सामान आ जाएगा, तब भी फाइव परसेंट रिस्क है कि सामान दस नहीं आया। फिर कह रहे हैं दसवें दिन सामान आने में पांच परसेंट चांस और बढ़ जाएंगे और प्लस फाइव परसेंट हो जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट सामान दसवें दिन तक आ जाएगा, अब ना आने का कोई रिस्क नहीं रहेगा, ठीक है।
अब हमारे पास रहता क्या है, जब सेफ्टी स्टॉक होता है तो आरओएल का फॉर्मूला क्या हो जाता है, आरओएल का फॉर्मूला हो जाता है average consumption, average lead time, ये सेफ्टी स्टॉक का क्वेश्चन है, प्लस सेफ्टी स्टॉक। ओके, ये हमारे पास फॉर्मूला हो जाता है average consumption, average lead time, safety plus safety stock. ठीक है, अब देखो एवरेज कंजम्पशन 150 यूनिट पर डे है, ये हम निकाल चुके हैं, 54,000 यूनिट 360 दिन में। एवरेज लीड टाइम 6 दिन है, क्वेश्चन ने बोला है कि सामान आने में जनरली 6 दिन लगते हैं। ठीक है, 900 यूनिट्स हो गई ये। अब बात आती है सेफ्टी स्टॉक की, तो क्वेश्चन सेफ्टी स्टॉक पे गेम खेलेगा। अब जरा देखिए क्वेश्चन की पहली requirement, assume the will, company is willing to assume 15% risk of being out of stock. Company 15% risk लेने के लिए तैयार है, यानी कंपनी ये 15% रिस्क लेने के लिए तैयार है, तो कंपनी कितना सेफ्टी स्टॉक रखेगी? तो देखिए 6 दिन का सामान तो हमारे पास पहले से ही है, average consumption, average lead time, तो एवरेज लीड टाइम में 6 दिन का सामान हमारे पास पहले से ही है। आप 15% रिस्क लेना चाहते हैं तो 7वें दिन का यानी एक दिन का सेफ्टी स्टॉक रख लीजिए। तो यहां पर हम एक दिन का सेफ्टी स्टॉक रखेंगे। एक दिन का सेफ्टी स्टॉक कितना हो गया, 15% रिस्क पर 150 यूनिट। तो आपके पास सेफ्टी स्टॉक हुआ 150 यूनिट। और पूरा फॉर्मूला हम देखें, average consumption, average lead time plus safety stock, तो 900 प्लस 150, 1050 यूनिट्स आपका आरओएल आ गया। ये यहां पर क्वेश्चन है। तो यहां पर हमारे पास पहले ईओक्यू आ गया, फिर 15% रिस्क पर 150 का सेफ्टी स्टॉक और ओवरऑल आरओक्यू 1050 आ गया। फिर कह रहे हैं अच्छा एक मिनट रुको, अगर हम 5% रिस्क लेना चाहें तो, अगर आप 5% रिस्क लेना चाहते हो तो आप 9वें दिन पर आ गए हो, 9th डे पर, यहां पर 5% रिस्क है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको 7वें दिन, 8वां दिन हो गया दूसरा दिन, 9वां दिन हो गया तीसरा दिन, आपको 3 दिन का सेफ्टी स्टॉक रखना पड़ेगा। 6 दिन तो हमारे एवरेज में कवर है, 6 दिन तो हमारे एवरेज लीड टाइम में कवर है। सेफ्टी स्टॉक में आता है और एड ऑन कितना करना है, तो आपको सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ 3 दिन का सेफ्टी स्टॉक रखना पड़ेगा। एक दिन का सेफ्टी स्टॉक कितना है, एक दिन का सेफ्टी स्टॉक है, यहां पर 3 दिन का सेफ्टी स्टॉक रखना पड़ेगा, 150 इंटू थ्री, 450 यूनिट का आपको सेफ्टी स्टॉक रखना पड़ेगा। अब हमारा आरओएल क्या आएगा, एवरेज इंटू एवरेज 900 प्लस 450। अब 1350 यूनिट का हमारा आर ओ एल आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास <clears throat> थर्ड केस में 450 हो गया सेफ्टी स्टॉक और रीऑर्डर लेवल हो गया 1350। तो ऐसे ही आप रिस्क की परसेंटेज को आगे पीछे बढ़ाते जाइए और हम अपने सेफ्टी स्टॉक को चेंज करते जाएंगे। सिंपली बात दिमाग में क्या रखनी है, दिमाग में ये रखना है कि सिक्स्थ डे तक का तो एवरेज इंटू एवरेज में आएगा। रिस्क कैसे निकालना है, जोड़ते चले जाओ। 75 में 10 जुड़ा, 85% सेफ हो गए, 15% रिस्क है। 5 और जुड़ा, 90% सेफ हो गए, 10% अभी भी रिस्क है। 5% और जुड़ा, 95% सेफ हो गए, अभी 5% रिस्क है। 5% और जुड़ा, 100% सेफ हो गए, 0% रिस्क है। क्वेश्चन का है हमें जीरो रिस्क लेना है, तो 6 दिन तो एवरेज में कवर है। अब कितना स्टॉक रखना पड़ेगा सेफ्टी स्टॉक, 4 दिन का। क्वेश्चन का है हम 10% रिस्क लेना चाहते हैं, तो कितना स्टॉक रखना पड़ेगा, 2 दिन का। तो जितने परसेंट रिस्क बोलेगा अकॉर्डिंगली सेफ्टी स्टॉक आ जाएगा, ठीक है। अब कह रहे हैं एज्यूम 5% स्टॉक आउट वाली सिचुएशन है, तो 5% स्टॉक आउट वो है जिसमें हमने 450 यूनिट सेफ्टी स्टॉक रखा था। What would be the total cost of ordering and carrying inventory for 1 year? तो हमारी ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट पूरे साल की कितनी होगी? तो ध्यान रखिए सेफ्टी स्टॉक के साथ कैरिंग कॉस्ट बदल जाती है। अब देखिए ordering cost A divided by EOQ multiply by O 270 आ गया, लेकिन carrying cost half of R O Q multiply by C के साथ में सेफ्टी स्टॉक इंटू सी भी करना पड़ेगा, यानी हमें half of R O Q into C plus safety stock multiply by C करना पड़ेगा। हाफ ऑफ आर ओ क्यू है 1800 यूनिट हमारी, कैरिंग कॉस्ट है हमारी 300 रुपये, प्लस सेफ्टी स्टॉक 450 यूनिट है मल्टीप्लाई बाई कैरिंग कॉस्ट 300 रुपये। तो हमारे पास 1800 डिवाइड बाई 2 इंटू 300 ये हो गया 270 और 450 इंटू 300 ये हो गया 135, 4,05,000 हमारी कैरिंग कॉस्ट आएगी। तो कैरिंग कॉस्ट यहाँ पर पूछिए सेफ्टी स्टॉक के साथ में, वो आ जाएगा हमारे पास। इसके बाद में क्वेश्चन कह रहे हैं ओरिजिनल डेटा को रेफर करके फिर से ईओक्यू और फ्रीक्वेंसी निकालिए, तो डेटा बदल के दोबारा से ईओक्यू निकलवा रहे हैं, उसमें कोई खास पॉइंट यहाँ पर नहीं है। ओके, एक ऐसे ही बड़ा फेमस क्वेश्चन है स्टडी मैट के अंदर, टायरो ट्यूब्स वाला। टायरो ट्यूब्स वाले क्वेश्चन के अंदर भी सेम चीज है। Messrs Tyro tubes trades in four wheeler tyres and tube, तो ये फोर व्हीलर टायर और ट्यूब बेचते हैं फोर व्हीलर के, ठीक है। It stock sufficient quantity of tyre of almost every vehicle in year end 23-24. The reports of sale manager reveal that Messrs Tyro Tube experience stock out of tires. ये कह रहे हैं कि देखो स्टॉक आउट हमारा कितना कितना हुआ है। स्टॉक आउट का मतलब शॉर्टेज हो गई स्टॉक की। तो यहां पर नंबर ऑफ टाइम्स दिया है, यहां पर टायर्स का स्टॉक दिया है, ठीक है।
नीचे दिया है messrs tyro tube loss 150 per unit due to stock out. Stock out होने की वजह से हमारी 150 का नुकसान होता है एक यूनिट पर, और अगर हम कैरी करना चाहें तो पचास रुपए पर यूनिट हमारी कैरिंग कॉस्ट लगती है। ठीक है, तो अगर हम टायर्स को रखेंगे तो एक टायर की कैरिंग कॉस्ट पचास रुपए लगेगी, और अगर कोई टायर शॉर्ट होता है यानी से कस्टमर हमारे पास आया और हम सामान नहीं दे पाए तो 150 का पर यूनिट हमारा लॉस हो जाता है। ओके, अब यहां पर दिया हुआ है नंबर ऑफ टाइम्स 2, 5, 10, 20, 30, 33, इन सब का टोटल 100 है। ओके, इस क्वेश्चन के अंदर हमें निकालनी होती है कि परसेंटेज कितनी है। जैसे पिछले क्वेश्चन में तो परसेंटेज दी थी, यहां परसेंटेज निकालनी पड़ेगी, तो परसेंटेज या प्रोबेबिलिटी यहां पर सेम रहेगी। तो अगर मैं यहां पर प्रोबेबिलिटी लिखता हूं इसकी, तो प्रोबेबिलिटी ये सेम रहेगी point three three, point three zero, point two zero, point one zero, point zero five और पॉइंट जीरो टू, यानी दो परसेंट, पाँच परसेंट, दस, बीस, तीस और तैंतीस परसेंट है। ठीक है, कह रहे हैं थर्टी थ्री टाइम्स ऐसा हुआ कि जीरो टायर का स्टॉक आउट है, यानी कोई स्टॉक आउट हुआ ही नहीं। ओके जी, थर्टी परसेंट टाइम दस टायर शॉर्ट पड़े, twenty percent time twenty tyre short पड़े, ten percent time fifty tyre short पड़े, पांच परसेंट टाइम एटी और दो परसेंट टाइम सौ टायर शॉर्ट पड़े। अब क्वेश्चन आपसे कह रहे हैं आप बताओ हमें कितना सेफ्टी स्टॉक रखना चाहिए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के अंदर हम सिंपली करते क्या हैं, हम एक स्टेटमेंट बनाते हैं इस तरीके से, जिसमें हम यहां पर लिख लेते हैं कि सेफ्टी स्टॉक हम कितना रख रहे हैं। ठीक है, फिर हम यहां पर लिखते हैं कि स्टॉक आउट कितना होगा, फिर हम यहां पर लिख लेते हैं उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है। यहां पर हम स्टॉक आउट कॉस्ट निकाल लेते हैं कि स्टॉक आउट होने का कितना नुकसान, और यहां पर हम निकाल लेते हैं जो भी आपने सेफ्टी स्टॉक रखा उसकी कैरिंग कॉस्ट, और यहां पर टोटल कॉस्ट। आराम से देखेगा। तो हमें सेफ्टी स्टॉक कितना कितना रखना है मैं आपको बता देता हूं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, हमें छह अलग अलग सेफ्टी स्टॉक चेक करने पड़ेंगे। अगर हंड्रेड टायर का सेफ्टी स्टॉक रखते हैं तो, अस्सी का रखते हैं तो, पचास का रखते हैं तो, बीस का रखते हैं तो, दस का रखते हैं तो, और जीरो का रखते हैं तो। मैं आपको दो का सिखा रहा हूं, उसके आगे का पूरा सेम चलेगा। जैसे आप सौ टायर का सेफ्टी स्टॉक रखते हो तो कभी स्टॉक आउट होगा ही नहीं, क्योंकि सौ टायर से ऊपर कभी डिमांड आपके पास आ ही नहीं सकती। कोई दस मांगे, बीस मांगे, पचास मांगे, अस्सी मांगे या सौ मांगे, आपके पास हमेशा सफिशिएंट स्टॉक रहेगा। अब कैरिंग कॉस्ट कितनी है, पचास रुपए, तो सौ टायर को रखने का खर्चा पचास रुपए के हिसाब से पांच हजार आ गया, तो आपकी टोटल कॉस्ट फाइव थाउजेंड लग गई। ये हो गया लेवल नंबर वन, इसमें कुछ नहीं है। अब दूसरा लेवल, अगर हम अस्सी टायर का स्टॉक रखते हैं तो अगर आप 80 टायर का स्टॉक रखते हो तो 0, 10, 20, 50, 80 तक कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कोई 100 टायर आपसे मांगने आ गया जिसके चांस 2% है, अगर कोई आपसे 100 टायर मांगने आ गया तो आप उसको 80 ही दे पाएंगे। 20 टायर आपके पास शॉर्ट हो गए और इसके 100 टायर मांगने के चांस सिर्फ 2% है। ठीक है, अब आपका stock out cost, 20 tyre stock out होंगे, एक सौ पचास रुपए स्टॉक आउट कॉस्ट है। एक टायर अगर स्टॉक आउट होता है तो 150 का नुकसान है और चांसेज हैं 2%। तो प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करी जाती है हमेशा क्वेश्चन में, जब भी प्रोबेबिलिटी होगी तो प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई होगी, तो 60 रुपए आपकी स्टॉक आउट कॉस्ट आएगी। 80 टायर को रखने का खर्चा 4000 आएगा, आपकी कॉस्ट हो गई 4060 रुपए। एक लेवल और बताता हूं आपको, ठीक है। अब अगला लेवल, अगर मैं 50 टायर का सेफ्टी स्टॉक रखता हूं तो अब देखो, अगर आप 50 का सेफ्टी स्टॉक रखोगे तो 0, 10, 20 और 50 तक कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत होगी अगर किसी ने 100 टायर मांगे और 80 टायर मांगे तो 100 मांगे तो 50 दोगे, 50 का स्टॉक आउट हो जाएगा। 80 मांगे तो भी 50 ही दे पाओगे, 30 का स्टॉक आउट हो जाएगा। ठीक है, कोई 100 मांगेगा इसके चांस 2%, 80 मांगेगा इसके चांस 5%, तो 2% और 5% इनके चांस आ गए। ठीक है, अब देखिए 50 टायर का स्टॉक आउट, 150 का लॉस, 2% चांस, प्लस 30 टायर का स्टॉक आउट, 150 की कॉस्ट, चांस 5%, ये आपके पास कॉस्ट आ जाएगी 50 इंटू वन फिफ्टी इंटू दो परसेंट और 30 इंटू वन फिफ्टी इंटू पाँच परसेंट, पचास इंटू वन फिफ्टी इंटू दो परसेंट और तीस इंटू एक सौ पचास इंटू पाँच परसेंट, तीन सौ पिछहत्तर रुपये कॉस्ट आई और 50 टायर को रखने का खर्चा 2500 रुपये, तो two eight three two eight seven five आपका खर्चा आ गया। ऐसे ही अब हम नीचे और सेफ्टी स्टॉक रखते जाएंगे, 20 का, 10 का और 0 का। तो ये हमारे पास पूरी लिस्ट है सबकी, इनके खर्चों की। सबसे सस्ता कब बैठ रहा है वो चेक करिए, तो टोटल कॉस्ट सबसे कम है 2140 20 टायर पर, तो आपको सेफ्टी स्टॉक 20 टायर का मेंटेन करना चाहिए। तो ये दो क्वेश्चन हैं जो 10-10 नंबर में आ सकते हैं। एक बार देखकर चले जाओगे, चाहे लिख के मत करना, देख के चले जाना, तो एग्जाम में आगे तो सेफ हो जाओगे। ठीक है, अब ये हमारे पास पूरा एग्जाम का कंटेंट मटेरियल का खत्म है ऑलमोस्ट, अब इसमें कुछ नहीं बचा। इसके बाद छोटे-छोटे से कुछ पॉइंट हैं। एक है एबीसी एनालिसिस। एबीसी एनालिसिस कहता है जो महंगा स्टॉक है, जिसकी वैल्यू सबसे ज्यादा है, लाइक 70% के आसपास, उसको ए कैटेगरी में रखिए।
जिसकी वैल्यू सबसे कम है अप्रोक्स टेन परसेंट के आसपास, उसे सी में रखिए और बी कैटेगरी में मीडियम स्टॉक रखिए। तो एबीसी टेक्निक बड़ी सिंपल सी है, जिसकी वैल्यू हाई है उसे ए कैटेगरी स्टॉक मानिए, जिसकी वैल्यू बहुत कम है उसे सी कैटेगरी और मीडियम कैटेगरी को बी मानिए। अगर आप क्वांटिटी देखोगे तो कहा गया जनरली क्वांटिटी पे वैसे फोकस नहीं है, लेकिन फिर भी कहा गया कि जो महँगा सामान होता है वो क्वांटिटी में बहुत कम होता है, जो सस्ता सामान होता है वो बहुत ज्यादा क्वांटिटी में हमारे पास पड़ा होता है, इसका कोई रेलिवेंस खास नहीं है। बोले जो ए कैटेगरी का सामान है जिसकी वैल्यू हाई है उसके ऊपर कंट्रोल हाई होना चाहिए, जो सी कैटेगरी का सस्ता सामान है उस पर कंट्रोल भी कम, और जो मीडियम सामान है उसका कंट्रोल मीडियम होना चाहिए। तो इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल है, एक बार एग्जाम में आया हुआ है, वो न्यूमेरिकल देखेंगे अभी हम। उसके बाद हमारे पास आएगा valuation of material. Valuation of material कभी एग्जाम में पूछा नहीं गया, पर इंपॉर्टेंट है और सिंपल भी है बहुत। वैल्यूएशन ऑफ मटेरियल कहता है कि मटेरियल की कॉस्ट पर यूनिट हम कैसे निकालते हैं। तो बोले कि सबसे पहले परचेज प्राइस ले लो, उसके बाद में कोई भी ट्रेड या क्वांटिटी डिस्काउंट है माइनस कर दो, कैश डिस्काउंट को इग्नोर कर देना, कैश डिस्काउंट COSTING का पार्ट नहीं होती, तो उसे फाइनेंशियल आइटम मानते हैं। कोई भी गवर्नमेंट से सब्सिडी वगैरह मिली है उसे माइनस कर दो। उसके बाद में कोई रोड टैक्स टोल टैक्स है जोड़ दो, कोई भी आपने इंश्योरेंस करवाया है, कमीशन दिया है, फ्रेट इनवर्ड दिया है, वो सब जोड़ दो, कस्टम ड्यूटी जोड़ दो, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी तब जोड़ना जब इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेलेबल ना हो। अगर इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेलेबल है तो वो भी कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा। <clears throat> तो हम लोग मटेरियल खरीदते हैं, क्वांटिटी या ट्रेड डिस्काउंट माइनस करेंगे, जीएसटी अगर इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेलेबल नहीं होगा तो जोड़ देंगे। इसके अलावा जो भी खर्चे होंगे, रोड का ट्रांसपोर्टेशन का कैरिज इनवर्ड, कोई इंश्योरेंस का खर्चा, कोई कमीशन दिया है, जो भी खर्चे हैं सारे के सारे जोड़ दो। उसके बाद में आता है पैकिंग मटेरियल। तो पैकिंग मटेरियल हमारे पास इस तरह से रहता है कि कुछ पैकिंग मटेरियल होता है जो पूरा का पूरा रिटर्न हो जाता है, तो अगर रिटर्न हो जाता है तो हमारी कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा। जैसे एक हजार रुपए के हमारे पास कंटेनर्स जोड़कर भेजे और वो वापस हो गए एक हजार में, तो कोई कॉस्ट नहीं बनेगा। अगर नॉन रिटर्नेबल है तो एक हजार के मान लो कंटेनर भेजे तो वो भी कॉस्ट का पार्ट बन जाएँगे, क्योंकि वो हमें ही भुगतने हैं। और एक होता है लेस वैल्यू पर रिटर्न। तो लेस वैल्यू पर रिटर्न ऐसा होता है कि एक हजार में हमें भेजा और हमसे कहा वापस कर दोगे तो पांच सौ रुपये मिल जाएँगे, तो हमारी नेट कॉस्ट फाइव हंड्रेड आ जाएगी। तो तीन तरीके का पैकिंग मटेरियल चलता है। एक जो रिटर्न हो जाएगा पूरी वैल्यू पर, तो वो हमारी कॉस्ट नहीं बना, एक हजार में आया एक हजार में ही वापस।
दूसरा आता है नॉन रिटर्नेबल, वो पूरी कॉस्ट बन जाएगा। और एक होता है लेस वैल्यू पे रिटर्न। इन शॉर्ट आपको ये देखना है कि पैकिंग मटेरियल का कितना खर्चा आपको बियर करना पड़ा, जो नेट कॉस्ट आपको बियर करनी पड़ी वो जोड़ देंगे हम, ठीक है। ये टोटल कॉस्ट आ जाएगी। इसमें से नंबर ऑफ इफेक्टिव यूनिट हम डिवाइड करते हैं। इफेक्टिव यूनिट के लिए टोटल यूनिट में से नॉर्मल लॉस को हटा देंगे, और अगर कोई प्रोविजन है लॉस का तो उसे भी हटा देंगे। तो नॉर्मल लॉस और कोई प्रोविजन है लॉस का, दोनों को हटा दीजिए, इफेक्टिव यूनिट आ जाएंगी और कॉस्ट पर यूनिट आपके पास निकल आएगा। इसमें आपके पास एमसीक्यू में क्वेश्चन बन सकते हैं कई सारे। कैश डिस्काउंट, इनडायरेक्ट टैक्स अगर आईटीसी अवेलेबल है, डीमर्ज एक तरीके की पेनल्टी होती है, डिटेंशन एक तरीके की पेनल्टी होती है, और कोई पेनल्टी हो तो वो कॉस्ट का हिस्सा नहीं बनेगा। जीएसटी जो पे होता है वो नेट परचेज प्राइस पे पे होता है, यानी कि मान लो एमआरपी है सौ रुपए और बीस रुपए की ट्रेड डिस्काउंट है, तो अस्सी रुपए नेट प्राइस हुआ, उसी अस्सी रुपए पे जीएसटी पे होगा हमेशा। फ्रेट, अगर कभी फ्रेट दिया हुआ है और एक दो मटेरियल, हमारे पास दो मटेरियल है ए और बी, इन दोनों मटेरियल के बीच में हमें फ्रेट को डिस्ट्रीब्यूट करना है तो वो वेट के बेसिस पर किया जाएगा। और जीएसटी, कस्टम ड्यूटी, इंश्योरेंस है तो वो वैल्यू के रेशो पर किया जाएगा। इन दोनों का इतना रेलिवेंस नहीं है, ठीक है। इसके बाद में एक छोटा सा पॉइंट आता है नॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल लॉस। तो जो हमने फाउंडेशन में इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा है वो बिल्कुल वैसा ही है। नॉर्मल लॉस इस तरह से दिखाया जाता है, जैसे सौ यूनिट आपने खरीदी दस रुपए के रेट से एक हजार में, दस यूनिट का नॉर्मल लॉस हो गया तो हम उसको डैश दिखा देंगे कि उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है, और बची हुई नब्बे यूनिट मान लेंगे कि उनकी वैल्यू एक हजार है। तो सौ यूनिट में से दस यूनिट गई, नब्बे यूनिट बची, सौ यूनिट एक हजार की थी तो हम ये मानेंगे नब्बे यूनिट ही एक हजार की हैं, और इससे rate per unit, cost per unit बढ़ जाएगा। तो नॉर्मल लॉस को हम अनअवॉइडेबल लॉस भी बोलते हैं और इससे कॉस्ट पर यूनिट बढ़ जाती है। इसी जगह पर अगर एबनॉर्मल लॉस होगा तो एबनॉर्मल लॉस जैसे सौ यूनिट हमने खरीदी दस रुपए से एक हजार में, अब दस यूनिट का एबनॉर्मल लॉस हुआ है तो हम उसको प्रॉपर दिखाएंगे कि सौ रुपए का लॉस हो गया, इसको हम transfer to P and L कर देते हैं। तो एबनॉर्मल लॉस को हम वैल्यूट करते हैं, उसको हम transfer to P and L कर देते हैं, लेकिन नॉर्मल लॉस को हम डैश दिखाकर छोड़ देते हैं और इससे कॉस्ट पर यूनिट इंक्रीज हो जाती है। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो, एक ही बार पूछा गया है आज तक। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो बड़ा सिंपल होता है, रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड को एवरेज रॉ मटेरियल स्टॉक से डिवाइड कर दीजिए। कई बार क्वेश्चन पूछता है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो डेज में बताओ, तो अगर आपसे पूछता है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो तो raw material consume divide by average stock, और अगर आपसे पूछता है inventory turnover ratio in days तो आपको simply 365 divided by inventory turnover ratio रखना है, आपके पास डेज में आंसर आ जाएगा। ओके, अब हमारे पास जरा देखिए इन सब का एक एक छोटा छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, पांच मिनट का गेम बचा है बस इसका। देखिएगा बीबीक्यू इलेवन, क्वेश्चन ने कहा है आपको ए बी सी बताना है इनमें से कौन कौन है। तो हमारे पास टोटल बारह आइटम दिए हुए हैं, यूनिट्स दी हुई हैं, उनकी कॉस्ट दी हुई है। हम लोग क्या करेंगे, यूनिट्स में कॉस्ट की मल्टीप्लाई करके पहले तो इनकी वैल्यू निकालेंगे, आखिर मटेरियल की वैल्यू कितनी है। तो एक से बारह तक हमने इनकी यूनिट्स यूनिट्स उठाई, यूनिट कॉस्ट को मल्टीप्लाई करा, इनकी वैल्यू निकाल ली, ये वैल्यू निकल कर आ गई, ठीक है। इस वैल्यू की परसेंटेज निकाल लेंगे। तो जैसे टोटल स्टॉक है three double five seven seven zero का, तो पैंतीस हजार रुपये कितना हो गया उसका नाइन परसेंट, फिर बहत्तर हजार कितना हो गया ट्वेंटी परसेंट। इसको ये परसेंटेज में हम दिखा देंगे। ओके, अब हमारे पास हमें ए में किसे रखना है, बी में किसे, सी में किसे, वो स्टडी मैट खुद बताएगा या क्वेश्चन खुद बताएगा। तो क्वेश्चन ने कहा है पांच हजार से ऊपर के सामान को ए में रखना, पंद्रह हजार से पचास हजार के बीच वाला बी में रखना और पंद्रह हजार से कम वाले को सी में रखना, ठीक है। अब बड़ा सिंपल है, ए बी सी कैसे बांटा जाएगा, देखिए आराम से ढूंढो पचास हजार से ऊपर कौन कौन है। ये ए में चला जाएगा, ये ए में चला जाएगा, ये ए में चला जाएगा, तो तीन स्टॉक ए में चले गए। अब पंद्रह से पचास हजार के बीच का ढूंढो, बी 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 बी। इसके बाद में पंद्रह हजार से कम वाले ढूंढो, सी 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 सी, ये सारे सी में चले गए, ए बी सी क्लासिफिकेशन हो गया। तो इसके मुश्किल से जो एग्जाम में एक बार क्वेश्चन आया था उसमें छह आइटम दिए थे स्टॉक के, उनका एबीसी पूछा था, तो मैंने बारह आइटम का बता दिया है। इसके बाद में एक आ गया हमारे पास इन्वेंट्री टर्नओवर वाला। ये क्वेश्चन कहता है कि इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो निकालो और उसके ऊपर कमेंट करो। तो मटेरियल ए और बी दिए गए हैं, ओपनिंग स्टॉक दिया है, परचेज और क्लोजिंग स्टॉक। तो ओपनिंग स्टॉक में परचेज ऐड करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक को माइनस करेंगे, तो रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड आ जाएगा आपके पास। ये आ गया सिक्सटी टू माइनस सिक्स, ये आ गया फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, इसका आ गया twenty seven plus nine minus eleven, twenty five thousand. ये आ गया दोनों का रॉ मटेरियल कंज्यूम, ठीक है जी। मटेरियल कंज्यूम आ गया फिफ्टी सिक्स और ट्वेंटी फाइव। अब इसको एवरेज स्टॉक से डिवाइड करना है, तो एवरेज स्टॉक कैसा आएगा, opening plus closing divide by two, तो ये हो गया आठ हजार, और इसका आ गया opening plus closing divide by two, ये आ गया टेन। तो हमारे पास अब आप रॉ मटेरियल कंज्यूम को एवरेज स्टॉक से डिवाइड कर दीजिए, raw material consume divide by average stock, ये आपके पास आ जाएगा। इससे डिवाइड करके इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो सेवन टाइम और टू पॉइंट फाइव टाइम्स। अगर नंबर ऑफ डेज में चाहिए तो बड़ा सिंपल, 365 को इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो से डिवाइड कर दो, तो 365 डिवाइडेड बाई 7, 52 डेज आ गया। 365 डिवाइडेड बाई 2.5, 146 डेज आ गया।
क्वेश्चन इसमें आपसे पूछ लेता है कमेंट करो, तो कमेंट में सिर्फ एक ही बात बतानी होती है कि कौन सा स्टॉक जल्दी खत्म हो रहा है और कौन सा लेट खत्म हो रहा है। जो जल्दी खत्म होता है उसे कहते हैं फास्ट मूविंग स्टॉक है, और जो धीमे धीमे खत्म हो रहा है, ज्यादा दिन लगाता है, उसे स्लो मूविंग। तो यहां पर जो स्टॉक ए है वो बावन दिन में खत्म हो जाता है और दूसरा 146 में, तो ये फास्ट मूविंग है और ये स्लो मूविंग है। तो क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है कि दोनों में से फास्ट मूविंग या स्लो मूविंग कौन सा है, तो जो जल्दी खत्म हो रहा है वो फास्ट मूविंग, जो लेट खत्म हो रहा है वो स्लो मूविंग। ठीक है, एक हमारे पास है मटेरियल का क्वेश्चन, ये दो आ गए दोनों स्टडी मैट के। ठीक है, हाँ जी, मटेरियल प्राइसिंग का क्वेश्चन है बीबीक्यू थर्टीन और BBQ fourteen. SKD company limited not registered under GST purchase material P from a company which is registered under GST. The following information is for one lot of one thousand units of material purchase. Okay ji, listed price पचास हजार है, ट्रेड डिस्काउंट दस परसेंट मिल रही है, यानी आपको मिला पैंतालीस हजार में। ठीक है, CGST and SGST credit available नहीं है, बारह परसेंट है, तो पैंतालीस हजार का बारह परसेंट आपका जीएसटी लग गया fifty four hundred. Input tax credit available नहीं है तो कॉस्ट का हिस्सा बन जाएगा। ठीक है, कैश डिस्काउंट से कोई लेना देना नहीं है। Okay, freight and insurance thirty four hundred जोड़ देंगे, टोल टैक्स एक हजार है जोड़ देंगे, डीमर्ज पेनल्टी का नाम होता है नहीं आएगी। इसके बाद कमीशन एंड ब्रोकरेज है जोड़ देंगे, हमारे पास कितने हो गए थर्टी फोर, वन थाउजेंड और टू थाउजेंड। यहाँ लिख देता हूँ thirty four hundred, one thousand, two thousand. ठीक है, आगे कह रहा है amount deposit for returnable containers, containers के लिए छह हजार रुपये हमसे डिपॉजिट करवाए थे। अमाउंट रिफंड ऑन कंटेनर, और हमें चार हजार रुपये वापस दिए, तो छह हजार आपसे लिए, चार हजार वापस दिए, आपकी नेट कॉस्ट कितनी बनी दो हजार। ओके जी, फिर कह रहे हैं other expenses two percent of total cost है। ओके जी, पहले जरा इसको जोड़िए, forty five thousand, fifty four hundred, thirty four hundred, one thousand, two thousand, two thousand. अभी आपका खर्चा हुआ है फिफ्टी एट एट हंड्रेड। इसमें अदर एक्सपेंसेस और जोड़ने हैं जो दो परसेंट है टोटल के कॉस्ट के, तो आपके पास टोटल कॉस्ट आ जाएगी। अब बताइए टोटल कॉस्ट का दो परसेंट अदर एक्सपेंस है तो नाइन्टी एट परसेंट बची हुई कॉस्ट होगी, तो फिफ्टी एट एट हंड्रेड को नाइन्टी एट परसेंट से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास टोटल कॉस्ट आ जाएगी। ये आ गई साठ हजार।
और दो परसेंट इसका हो गया बारह सौ रुपये। ठीक है, तो हमारी टोटल कॉस्ट आ गई साठ हजार रुपये। अब कह रहे हैं twenty percent of material shortage due to normal reason, आपको बताना है कॉस्ट पर यूनिट मटेरियल की कितनी हम लेंगे। तो बीस परसेंट तो नॉर्मल लॉस हो गया। कितना लोड था? एक हजार यूनिट का। एक हजार में से दो सौ यूनिट हटा दो, बची आठ सौ यूनिट। तो इसका मतलब हमें आठ सौ यूनिट इफेक्टिवली मिली है। साठ हजार डिवाइड बाई आठ सौ, कॉस्ट पर यूनिट सेवेंटी फाइव आ जाएगी। क्वेश्चन खत्म, फाइव मार्क्स में आ सकता है ये। तो हमारे पास ये स्टेटमेंट आ गया, इसका पिछहत्तर रुपये आ गया। ओके, इसी का एक सेम छोटा भाई है, ये तो मतलब दो तीन नंबर में कभी आ जाए तो भी मजे आपके। At what price per unit would part A thirty two be entered in store ledger if the following invoice was received from the supplier? two hundred units हमने खरीदी हैं पांच रुपए पर यूनिट से एक हजार में, ट्वेंटी परसेंट हमें डिस्काउंट मिल गई दो सौ, तो हमारी इफेक्टिव कॉस्ट है आठ सौ। ठीक है, जीएसटी बारह परसेंट है। यहां पर क्वेश्चन ने नोट्स में लिखा है, second point, document substantiating payment of GST is enclosed for claiming input credit. इसका मतलब आप इनपुट क्रेडिट लेने वाले हो, तो इनपुट क्रेडिट लेने वाले हो तो जीएसटी आपकी कॉस्ट नहीं बनेगा। तो हमारी कॉस्ट अभी तक कितनी आई थी? आठ सौ रुपये डिस्काउंट माइनस करके। ठीक है, कह रहे हैं a two percent discount will be given for payment in thirty days. दो परसेंट डिस्काउंट मिलेगी अगर तीस दिन में पेमेंट कर दोगे तो। तो ये कौन से डिस्काउंट की बात कर रहा है? Cash discount. कैश डिस्काउंट से हमें कोई लेना देना नहीं है। अब कह रहे हैं पैकिंग चार्जेज पांच नॉन रिटर्नेबल बॉक्स वापस नहीं होंगे, पांच बॉक्स हैं पचास रुपए के, तो ये हमारे कॉस्ट का पार्ट बन जाएंगे क्योंकि वापस नहीं होने। तो हमारी कॉस्ट हुई आठ सौ पचास रुपए। तो हमारे पास जो सामान आया नेट, ये जो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है ट्रेड या फिर क्वांटिटी डिस्काउंट है, और नीचे दो परसेंट वाली जो डिस्काउंट है वो कैश डिस्काउंट की बात कर रहा है, उससे कोई लेना देना नहीं, जीएसटी आएगा नहीं, इनपुट क्रेडिट अवेलेबल है, बॉक्सेज नॉन रिटर्नेबल है, तो पूरी कॉस्ट जुड़ जाएगी। तो हमारी कॉस्ट बनी आठ सौ पचास रुपए। कितनी यूनिट आपने मंगवाई है? दो सौ यूनिट, कोई नॉर्मल लॉस नहीं है, तो एक यूनिट कितने की हो गई? एक यूनिट फोर पॉइंट टू फाइव की आपको पड़ेगी। तो ये हमारे पास आ गया कि भाई आठ सौ पचास रुपए, एक यूनिट फोर पॉइंट टू फाइव की हो गई। मटेरियल चैप्टर का काम खत्म, मटेरियल चैप्टर पूरा खत्म हो गया। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा होते हैं ऑब्वियस। अब जो अगला चैप्टर है वो एम्प्लॉय कॉस्ट है, लेकिन हम थोड़ा सा ब्रेक लेंगे। ये हो रहे हैं सेवन फोर्टी फाइव। एक बात बताइए, सबको मटेरियल रिकॉल हो गया या नहीं जो भूल चुके थे? जो बच्चे मटेरियल चैप्टर को भूल चुके थे पूरा याद आ गया है या नहीं आ गया है एकदम? जल्दी से बताइए।
पूरा का पूरा मटेरियल जितने भी क्वेश्चन थे पूरा का पूरा याद आ गया होगा। मटेरियल लेबर ओवरहेड तो बच्चों को उठाते हुए डर लगता है, उनको लगता है कि सबसे पहले बच्चे मटेरियल लेबर ओवरहेड पूछते हैं, तो वो सारी की सारी चीजें उनको अब पूरा याद आ गया होगा और बहुत ही सिंपल है। ठीक है, ओके, चलो बहुत बढ़िया। अब हम लेते हैं एक पंद्रह मिनट का ब्रेक। आठ बजे हम लोग स्टार्ट करेंगे एम्प्लॉय कॉस्ट। एम्प्लॉय कॉस्ट छोटा है, उसमें बस रोहन, हालसे और लेबर टर्नओवर, तीन ही चीजें हैं, और फिर ओवरहेड करेंगे। आज तीन चीजें हम करके जाएंगे।
बच्चों दूसरा चैप्टर है हमारे पास एम्प्लॉय कॉस्ट, बहुत ही सिंपल चैप्टर है और इसके अंदर सिर्फ दो ही पॉइंट काम के हैं, एक तो रोहन हालसे और एक हमारे पास लेबर टर्नओवर। आ जाइए जरा एक बार देख लेते हैं आवाज आनी शुरू हो गई या नहीं। हम्म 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 हम्म। और इसके अंदर से बहुत बढ़िया, एकदम सुंदर आवाज आ रही है। आ जाइए, देखिए एम्प्लॉय कॉस्ट के अंदर हमारे पास एक तो चलते हैं वेज प्लान। वेज प्लान बड़े सिंपल हैं। सबसे पहला वेज प्लान हमारे पास रहता है स्ट्रेट टाइम रेट सिस्टम। ये कहता है जितने घंटे काम किया, जैसे दस घंटे आपने काम किया और एक घंटे का रेट है पचास रुपये, तो पाँच सौ रुपये ले जाओ, बात खत्म हो गई। एकदम सिंपल, वर्किंग आवर्स और एक घंटे का क्या रेट है। दूसरा हमारे पास रहता है पीस रेट सिस्टम। ये कहता है कितनी यूनिट बनाई, मान लो सौ यूनिट बनाई और एक यूनिट बनाने का रेट है तीन रुपये, तो तीन सौ रुपये ले जाओ और बात खत्म। तो ये कहता है जितनी यूनिट बनाई मल्टीप्लाई बाई पीस रेट कर दो, काम हो जाएगा। इसके बाद एक प्लान आता है इन दोनों का कॉम्बो, कहता है piece rate system with guaranteed time wages. इसमें पहले हम पीस रेट से पेमेंट निकालते हैं फिर टाइम रेट से। जैसे पीस रेट से आ गई तीन सौ, टाइम रेट से पाँच सौ, तो जो ज़्यादा पेमेंट होगी वो दे देंगे। तो payment to worker whichever whichever is higher, तो पाँच सौ रुपये यहाँ पर फाइनल हो जाएंगे, वो ले जाएगा। तो ये तो हमारे सिंपल बेसिक प्लान है। इसके बाद में दो प्लान हमारे आते हैं, रोवन और हालसे। इन्हीं के ऊपर पूरा का पूरा चैप्टर घुमा के दिया हुआ है, और एक लेबर टर्नओवर। ये दो चीजें हैं जिनके ऊपर पूरा चैप्टर चलता है। तो रोवन और हालसे ये कहते हैं कि आपको क्या करना होगा, एक चीज आपको निकालनी होगी एस एच। एस एच का मतलब है standard time to produce actual output. आप लोग एस एच निकालते थे स्टैंडर्ड COSTING में, सेम वही निकालना होता है। जैसे आपने पच्चीस यूनिट बनाई है और एक यूनिट बनाने में तीन घंटे लगते हैं एज पर स्टैंडर्ड, तो सेवेंटी फाइव आवर्स आपके स्टैंडर्ड आवर्स हो गए। फिर ये कहता है एक्चुअल में आपने कितना टाइम लिया, मान लो एक्चुअल में आपने टाइम लिया है साठ घंटे, ठीक है जी। अब हमारे पास एक घंटे का रेट कितना है, बीस रुपए, ओके। तो रोहन और हालसे दो प्लान हमारे पास रहते हैं। हालसे कहता है कि ए एच इंटू आर कितने घंटे काम किया? साठ घंटे। रेट कितना है? बीस रुपए। तो आपके ट्वेल्व हंड्रेड तो ये हो गए, प्लस आपने जितना भी टाइम सेव्ड किया है, टाइम सेव्ड है एस एच और ए एच का डिफरेंस, उसका फिफ्टी परसेंट भी हम आपको बोनस में दे देंगे। तो फिफ्टी परसेंट, एस एच है सेवेंटी फाइव, ए एच है साठ, तो पंद्रह घंटे की जो भी पेमेंट थी बीस रुपए से, उसका फिफ्टी परसेंट आपको बोनस में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपके पास sixty into twenty twelve hundred तो मिल गई ये, प्लस पंद्रह घंटे के बीस रुपये तीन सौ थे, उसका फिफ्टी परसेंट एक सौ पचास, थर्टीन फिफ्टी आप लेकर अपने घर चले जाएंगे। तो हाल से प्लान के अंदर हमें तीन चीज़ें चाहिए। एक चाहिए स्टैंडर्ड टाइम कितना लगा एक्चुअल आउटपुट बनाने में, एक्चुअल टाइम आपने कितना लिया और रेट क्या है। फॉर्मूला सिंपल है, A H into R plus fifty percent S H minus A H into R. Same to same plan है रोहन का। रोहन कहता है ए एच इंटू आर हमारा भी सेम है, सिक्सटी इंटू ट्वेंटी बारह सौ रुपये। बोनस के लिए कहता है कि हम फिफ्टी परसेंट नहीं ले रहे, बल्कि हम एक फॉर्मूला बना रहे हैं A H by S H. तो जितना भी आपने टाइम सेव किया है उसकी पेमेंट का A H by S H bonus देंगे। तो इनकी परसेंटेज नहीं है। तो जैसे यहाँ पर ए एच है सिक्सटी, एस एच है सेवेंटी फाइव, तो जो आपके तीन सौ रुपये की पेमेंट बन रही थी उसको किस रेशो में देंगे हम? उसको हम सिक्सटी बाई सेवेंटी फाइव के रेशो में दे देंगे। तो into sixty by seventy five, यहाँ पर बोनस बन गया दो सौ चालीस रुपये, आपको फोर्टीन फोर्टी रुपीज मिल जाएंगे। तो रोहन और हाल से दो प्लान हमारे पास चलेंगे। Rohan simple A H into R plus fifty percent of S H minus A H multiply by R, और रोहन कहता है A H into R plus A H by S H multiply by S H minus A H multiply by R. एक पूछा जाता है इफेक्टिव रेट। इफेक्टिव रेट का मतलब होता है एक घंटे की आपको एक्चुअल पेमेंट कितनी बन रही है इफेक्टिवली। तो जित हालसे की जो भी पेमेंट आई या रोहन की जितनी भी पेमेंट आई, इसको एक्चुअल आवर से अगर आप डिवाइड कर देते हो कि साठ घंटे काम करके तेरह सौ पचास रुपये या फोर्टीन फोर्टी ले गए, तो एक घंटे की इफेक्टिव पेमेंट आ जाती है। तो इफेक्टिव पेमेंट इसकी आ गई twenty two point five per hour और इसकी इफेक्टिव पेमेंट आ गई ट्वेंटी फोर रुपीज पर आवर। तो यही है जिसके ऊपर आपका पूरा का पूरा चैप्टर घूमेगा वेज प्लान के अंदर। तो हमारे पास अगर हम बात करते हैं हालसे की, A H into R, S H minus A H multiply by R का फिफ्टी परसेंट, यही रोहन इसको फिफ्टी को A H by S S से रिप्लेस कर देता है। और कई बार आपसे इफेक्टिव रेट पूछा जाता है तो wages divided by A H कर देंगे। ओके, इसमें देखते हैं जरा एक बार।
हमारे पास बीबीक्यू 15 बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है। Mister A is working by employing 10 skilled workers, 10 worker हैं इनके पास। He is considering the introduction of some incentive scheme, either Halsey with 50% bonus or Rowan of wage payment for increase the labor productivity to cope with increased demand for the product by 25%. तो रोहन या हालसे लगाने की सोच रहे हैं। He feels that if the proposed incentive scheme could bring about 20% increase over present earning, जितनी भी इनकी कमाई है वो 20% से बढ़ जाए of the worker, it could act as sufficient incentive for them to produce more, and he has accordingly given this assurance to the worker. तो मिस्टर ए हैं, 10 वर्कर इनके यहाँ पर काम कर रहे हैं। इन्होंने वर्कर्स को कह दिया है कि आपकी कमाई 20% बढ़ जाएगी, एश्योरेंस दे दिया है, और हालसे और रोहन में से कोई एक स्कीम लगाने की ये प्लानिंग कर रहे हैं। As a result of the assurance, the increase in productivity has been observed and revealed by the following figure for the current month. Hourly rate of wages guaranteed 40 rupees. अभी जो रेट है वो 20 रुपए है। इन्होंने जो एश्योरेंस दिया है कि कमाई 20% बढ़ जाएगी, तो अब वर्कर को हर घंटे के 48 रुपए पड़ने चाहिए। अगर वर्कर को 48 रुपए एक घंटे के मिल रहे हैं तो इसका मतलब एश्योरेंस फुलफिल हो जाएगा। Okay, average time for producing one piece by one worker 2 hours. तो स्टैंडर्ड आवर्स एक यूनिट के 2 घंटे हैं, ठीक है। Number of days in the month 25, number of working hours each worker 8, actual production 1250। अब हमारे पास कह रहे हैं इफेक्टिव रेट बताओ हालसे और रोहन के अंदर कितना कितना बैठा है। ओके जी, तो सबसे पहले देखिए हमें चाहिए ए एच। 10 वर्कर ने काम किया 25 दिन 8 घंटे, 25 दिन काम किया, 8 घंटे काम किया, तो ए एच आ गए 10 into twenty five into eight, two thousand hours है हमारे पास एक्चुअल आवर्स, ठीक है। रेट हमारे पास 40 रुपए है। फिर दूसरा हमें चाहिए एस एच। एस एच आपने कितनी यूनिट बनाई है, 1250 यूनिट। एक यूनिट बनाने में कितना स्टैंडर्ड टाइम मिलता है, 2 घंटे। तो एस एच आपके पास आ गए 1250 यूनिट के 2 घंटे से 2500 आवर्स। ओके, अब हम इनकी रोहन और हालसे से वेजेज निकाल देंगे, रोहन और हालसे। तो रोहन कहेगा A H into R 2000 hours, rate है 40 रुपए, plus A H by S H, A H 2000, S H 2500, multiply by S H minus A H multiply by R, 40 रुपए। ये रोहन की पेमेंट आ जाएगी। फिर हालसे की जो पेमेंट आएगी वहां पर सेम टू सेम सब कुछ यही रहेगा।
ए एच इंटू आर दो हज़ार घंटे चालीस रुपये से plus fifty percent S H minus A H multiply by R. इन दोनों की वेजेज निकाल लेंगे कितनी आ रही है। तो दो हज़ार इंटू चालीस अस्सी हज़ार, पाँच सौ इंटू चालीस मल्टीप्लाई बाई दो हज़ार डिवाइड बाई पच्चीस सौ, यहाँ पर पेमेंट आ गई नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। ओके, दूसरी जगह पे अगर पेमेंट देखते हैं हम तो हमारे पास आ गई पाँच सौ मल्टीप्लाई बाई चालीस मल्टीप्लाई फिफ्टी परसेंट प्लस अस्सी हज़ार, ये आ गई दूसरी जगह पे नब्बे हज़ार की पेमेंट। तो रोहन में आपको नाइन्टी सिक्स थाउजेंड की पेमेंट मिलेगी, हालसे में नाइन्टी थाउजेंड की मिलेगी। क्वेश्चन ने कहा है इफेक्टिव रेट बताओ। इफेक्टिव रेट के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इनकी वेजेज को एक्चुअल आवर से डिवाइड करना पड़ेगा। एक्चुअल आवर है टू थाउजेंड, तो यहाँ पर ninety six thousand divide by two thousand forty eight हो गया। यहाँ पर आ गया ninety thousand divide by two thousand forty five. तो यहाँ पर फोर्टी फाइव पर आवर वर्कर को पड़ेगा, यहाँ पर फोर्टी फाइव पर आवर वर्कर को पड़ेगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है इफेक्टिव रेट बताओ। तो इफेक्टिव रेट यहाँ पर आ गए फोर्टी फाइव और फोर्टी एट, ठीक है। अब एक क्वेश्चन इसमें बनता है कि भाई ये बताओ एश्योरेंस को फुल, जो आप बताइए कौन सा प्लान अडॉप्ट किया जाए जो एश्योरेंस को फुलफिल कर रहा हो। तो हमारे पास हमने एश्योरेंस दिया था कि इनकम को बीस परसेंट बढ़ा देंगे। चालीस रुपए की तुम्हारी इनकम है, बीस परसेंट बढ़कर अड़तालीस रुपए पर आवर तुम्हें पड़नी चाहिए। तो बताइए अड़तालीस रुपए पर आवर किसमें पड़ेगी, रोहन के अंदर। तो अगर ये पूछा जाता है कि एश्योरेंस कौन से प्लान में फुलफिल हो रहा है, तो रोहन प्लान में एश्योरेंस फुलफिल हो रहा है, क्योंकि हमने वर्कर्स को एश्योरेंस दिया था बीस परसेंट इनकम बढ़ाएंगे, तो चालीस की जगह अड़तालीस हो गई, तो एश्योरेंस फुलफिल हो जाएगा। ओके, तो ये वाला पॉइंट ना आईसीएआई ने नए स्टडी मैट से डिलीट कर दिया है, एश्योरेंस वाला पुरानी स्टडी मैट में था और एग्जाम में पूछा जाता था, तो इसीलिए मैं साथ के साथ बता रहा हूँ। अगर पूछा जाए कि एश्योरेंस किसमें फुलफिल होगा, तो एश्योरेंस उसमें फुलफिल होगा प्लान में जिसमें अड़तालीस रुपए मिल जाए। तो यहाँ तो पैंतालीस मिल रहे हैं, यहाँ अड़तालीस, तो अड़तालीस वाला ही प्लान है जो एश्योरेंस को फुलफिल करेगा, क्योंकि मालिक ने कहा था बीस परसेंट कमाई बढ़ जाएगी तो रोहन से बढ़ेगी वो। ओके, तो पहला पॉइंट सिर्फ इफेक्टिव रेट का है। दूसरा पॉइंट है saving to mister A in terms of direct labour cost per piece under the scheme. तो कह रहे हैं मिस्टर ए को कितनी सेविंग होगी LABOUR COST पर पीस, यानी LABOUR COST पर यूनिट पर। तो इसके लिए हमें देखना होगा कि एग्जिस्टिंग प्लान के अंदर, नॉर्मल प्लान के अंदर LABOUR COST पर यूनिट कितनी बैठती थी। तो एग्जिस्टिंग प्लान में एक यूनिट को बनाने में दो घंटे लगते थे और वर्कर चालीस रुपए एक घंटे के लेता था, तो इसका मतलब अस्सी रुपए पर यूनिट आपको LABOUR COST बैठती थी। चालीस रुपए एक घंटे के, दो घंटे में यूनिट बनती थी, अस्सी रुपए की बैठती थी। ठीक है, अब अगर हम देखें रोहन के अंदर तो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड टोटल कॉस्ट लगी है बारह सौ पचास यूनिट बनाने में। नाइन्टी सिक्स थाउजेंड डिवाइड बाई बारह सौ पचास, यानी अब एक यूनिट सेवेंटी सिक्स पॉइंट एट की बैठ रही है।
और हालसे के अंदर नब्बे हजार रुपये में काम हो गया, बारह सौ पचास यूनिट, तो एक यूनिट बहत्तर रुपए की बैठ रही है। तो क्वेश्चन ने पूछा है रोहन और हालसे में पर यूनिट कितना फायदा होगा। तो पहले आपको अस्सी की पड़ती थी, अब सेवेंटी सिक्स पॉइंट एट की बैठ रही है, तो इसका मतलब तीन रुपये बीस पैसे का पर यूनिट आपको फायदा हो रहा है रोहन के अंदर, और हालसे के अंदर आठ रुपये पर यूनिट का आपको फायदा हो रहा है। तो आठ रुपये और तीन रुपये बीस पैसे का पर यूनिट आपको फायदा यहाँ पर मिल जाता है, आठ रुपये और तीन रुपये बीस पैसे। तो एक बड़ा फेमस क्वेश्चन है, पूछा जाता है। एक ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है बी बी क्यू सिक्सटीन, पर आईसीआई का one of the favourite question है ये। ये seven to eight time exam में पूछा जा चुका है, स्टडी मॉड्यूल में है, आरटीपी एमटीपी सब जगह पे आता रहता है और बहुत ही ज्यादा सिंपल है। देखिए क्वेश्चन क्या है, A skilled worker in XYZ Limited is paid a guaranteed wage rate of rupees thirty per hour. तो एक वर्कर है जिसका रेट है तीस रुपए पर आवर का, ठीक है। Standard time per unit four hours है, तो एस एच है चार घंटे। Mister P a machine man has been paid wages under Rowan system, Rowan के अंदर इन्होंने काम किया, एंड अर्न इफेक्टिव रेट 37.5, और हर घंटे के 37.5 इफेक्टिव रेट लेगा। इफेक्टिव रेट कैसे आता है? वेजेज डिवाइडेड बाई एएच। अब इस क्वेश्चन के अंदर एएच गायब है, एएच इसके अंदर हमें आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। एएच जैसे ही निकल जाएगा, सबसे पहले एएच निकालना पड़ेगा, वो वर्किंग नोट है हमारा। उसके बाद में क्वेश्चन कह रहा है अब आपको अर्निंग और इफेक्टिव रेट बताना है हालसे के अंदर। तो इसमें सबसे पहले हमें एएच फाइंड आउट करना पड़ता है। हमारे पास क्या क्या चीजें हैं वो मैं बता देता हूं आपको। आपके पास ए एस एस एच है फोर, नॉर्मल रेट है तीस और इफेक्टिव रेट है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव हालसे की वो रोहन के अंदर। इफेक्टिव रेट कैसे आता है? पहले आपने रोहन में वेजेज निकाली होंगी और उसे एएच से डिवाइड किया होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर एएच गायब रहता है, तो पहले आपको एएच निकालना पड़ता है। बड़ा सिंपल सा तरीका रहता है इसका। Effective rate equals to wages divided by AH. Effective rate है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। वेजेज हमारी रोहन के अंदर में चल रही है, तो रोहन कैसे करता है? A H into R plus A H by S H, S H minus A H multiply by R divided by A H. तो वेजेज को ए एच से डिवाइड करोगे तो आएगा। अब ये ए एच सामने जाकर मल्टीप्लाई हो गया, thirty seven point five A H equals to R हमें मालूम है तीस रुपए है, तो ए एच इंटू आर हो गया thirty A H plus A H by S H हमें पता है फोर, एस एच मालूम है four minus A H, R हमें मालूम है तीस रुपये है, ठीक है। अब ये थर्टी ए सामने जाकर माइनस हो गया, सेवन पॉइंट फाइव ए एच सामने बचा, यहाँ पे बचा A H divided by four, four minus A H multiply by thirty. तो हमारे पास ये जो फोर है इससे थर्टी कैंसिल हो जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव बन जाएगा। ओके, अब जरा ए एच को फोर से, ये हो गया सेवन पॉइंट फाइव ए एच, ये seven point five A H, seven point five A H को फोर और माइनस ए एच से हम लोग मल्टीप्लाई कर सकते हैं, वरना हम ऐसे लिख सकते हैं four minus A H multiply by seven point five A H. Okay, अब जरा देखिए यहाँ भी सेवन पॉइंट फाइव ए एच है, यहाँ पर भी, तो seven point five A H one जा सेवन पॉइंट फाइव ए एच आ गया, तो one equals to four minus A H, minus का ए एच यहाँ पर आ गया, वन यहाँ पर आकर माइनस में हो गया, A H equals to three hours निकल कर आपके पास आ जाएगा। आप इस इक्वेशन को अपने तरीके से कैसे भी सोल्व कर सकते हैं, जैसे आप सोल्व करना चाहें। जैसे ही ए एच निकल आएगा फिर हम हालसे के अंदर कमाई कितनी है और इफेक्टिव रेट कितना है वो निकाल देंगे। तो ये फाइव मार्क्स में आता है, बैक टू बैक पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको मानते हैं। इसके बाद में हमारे पास आते हैं एक तो अपना, ठीक है ये वाला भाग गया, और फिर हमारे पास लेबर के प्लान्स आ गए। ओके, आ जाइए वापस, रोहन और हालसे ही प्लान चलते हैं। इसके बाद कुछ छोटी छोटी सी टर्म चलती हैं, सारी टर्म वन बाई वन देखेंगे। एक चलता है ओवर टाइम। ओवर टाइम का मतलब होता है वर्कर से आपने नॉर्मल वर्किंग आवर से ज्यादा काम करवाया, जैसे आठ घंटे काम करवाना था, दस घंटे करवाया है, तो जो आठ घंटे हैं उसकी पेमेंट तो नॉर्मल रेट से हो जाएगी। जो दो घंटे एक्स्ट्रा काम करवाया है उसके लिए आपको नॉर्मल रेट में कुछ एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे, जिसको हम बोलते हैं ओवर टाइम प्रीमियम। तो जैसे नॉर्मल रेट दस रुपये है और ओवर टाइम के अंदर दस रुपये के अलावा आपको पाँच रुपये का प्रीमियम और देना पड़ रहा है हर घंटे का, ये ओवर टाइम प्रीमियम कहलाता है। और ओवर टाइम पेमेंट का मतलब होता है पूरे पंद्रह रुपये, तो दस की जगह पंद्रह दे रहे हो तो प्रीमियम है पाँच रुपये और पूरी ओवर टाइम पेमेंट है पंद्रह रुपये। तो ये जो प्रीमियम है ये हमारा नुकसान होता है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ओवर टाइम प्रीमियम का क्या ट्रीटमेंट किया जाएगा, ये थ्योरी बेस्ड ही रहता है जनरली। तो अगर over time premium due to labour shortage है, कि लेबर की शॉर्टेज है, तो हम इन्फ्लेटेड रेट का इस्तेमाल करते हैं, यानी हम रेट को ही इंक्रीज कर देते हैं। ये कैसे किया जाता है, जितनी भी टोटल पूरे साल की वेजेज बनेंगी उसको टोटल आवर से डिवाइड कर देंगे, तो टोटल वेजेज इंक्लूडिंग प्रीमियम ली जाएंगी, जितनी भी पेमेंट है टोटल आवर से डिवाइड करेंगे, इन्फ्लेटेड रेट आ जाएगा। थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से ही रहेगा ये हमेशा। इसके अलावा अगर क्वेश्चन कहता है कि जनरल प्रोडक्शन प्रोग्राम के साथ कोप अप करने के लिए, यानी जनरल प्रोडक्शन प्रोग्राम को फुलफिल करने के लिए हमने अर्जेंट ऑर्डर्स का और ओवर टाइम प्रीमियम किया है, तो इसको ओवरहेड्स में चार्ज कर देते हैं।
तो अगर लेबर की शॉर्टेज से है तो इन्फ्लेटेड रेट यूज करो, अगर प्रोडक्शन प्रोग्राम के लिए किया है तो ओवरहेड में चार्ज करो। कई बार किसी दूसरे डिपार्टमेंट की गलती की वजह से आपको ओवर टाइम करना पड़ा है तो दूसरे डिपार्टमेंट के जो भी फॉल्टी डिपार्टमेंट है उसके ओवरहेड्स में हम खर्चा जोड़ देते हैं। अगर एबनॉर्मल रीजन से है तो पी एंड एल में ले जाएंगे, और अगर कस्टमर की रिक्वेस्ट पर है तो कस्टमर के बिल में हम इसको जोड़ देते हैं। ठीक है, एक कई बार पूछा जाता है कि आइडल टाइम किसको बोलते हैं। आइडल टाइम का मतलब होता है कि वर्कर फैक्ट्री के अंदर है और उसको पेमेंट भी मिल रही है लेकिन वो काम नहीं कर रहा। तो वर्कर फैक्ट्री के अंदर है, उसे पेमेंट भी मिल रही है, वो काम नहीं कर रहा, ऐसा कैसे हो सकता है? इसके दो रीजन हो सकते हैं। एक तो है नॉर्मल रीजन, जिसको हम नॉर्मल आइडल टाइम बोलते हैं। तो नॉर्मल रीजन के अंदर आता है कि जैसे वर्कर फैक्ट्री के गेट पर पहुंचा, फैक्ट्री के गेट से अपने डिपार्टमेंट तक पहुंचने में, प्लेस ऑफ वर्क तक पहुंचने में जो टाइम लगा वो टाइम नॉर्मल आइडल टाइम माना जाएगा। जो वर्कर की सैलरी है या वेजेज है वो तभी से जुड़नी शुरू हो जाती है जब वो गेट पे एंट्री कर देता है। तो गेट पे एंट्री करता है, साइन करता है या बायोमेट्रिक, वहां से उसकी वेजेज बननी शुरू हो जाती हैं। तो वहां से अपने डिपार्टमेंट तक, अपनी मशीनों तक पहुंचने का टाइम। इसके अलावा एक जॉब से दूसरी जॉब के बीच में, एक जॉब आई वो पूरी कर दी इन्होंने, फिर दूसरी जॉब स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा टाइम लेना पड़ता है, उसके बीच में जो इंटरवल है वो नॉर्मल आइडल टाइम है। सेटअप में मशीन के जो टाइम लग रहा है वो आपका नॉर्मल आइडल टाइम में जाएगा। और इसके अलावा काम करते करते इंसान थक जाता है, उसे बोलते हैं फैटीग। तो फैटीग की वजह से आपने लंच ब्रेक लिया है, टी ब्रेक लिया है, ये सब नॉर्मल आइडल टाइम में आ जाएंगे। एबनॉर्मल आइडल टाइम के अंदर रहेगा कि भाई एबनॉर्मल फैक्टर्स हैं, जैसे लॉकडाउन हो गया, सुनामी आ गई, कुछ आ गया, लेकिन तब भी वेजेज हमें देनी पड़ रही हैं, कोविड आ गया और कोविड में भी वेजेज देनी पड़ रही है, तो ये सब एबनॉर्मल आइडल टाइम के अंदर कवर हो जाएगा। तो पावर फेल हो गई, मशीन ब्रेक डाउन हो गई, लॉकडाउन हो गया, लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन है, तो इसको एबनॉर्मल आइडल टाइम के अंदर हम काउंट कर देते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा कि आइडल टाइम वही माना जाएगा जब वर्कर फैक्ट्री में हो। अगर वर्कर फैक्ट्री में नहीं है तब भी वेजेज देनी पड़ रही है तो वो एबनॉर्मल आइडल टाइम में नहीं आएगा। मान लो स्ट्राइक हो गई, स्ट्राइक हो गई और वर्कर फैक्ट्री में नहीं है, सारे वर्कर अपने घरों पे बैठे हैं, तो फिर ये आइडल टाइम के अंदर नहीं आएगा, ये अदर तरीके का एबनॉर्मल लॉस है कि स्ट्राइक की वजह से पैसे देने पड़ गए। लेकिन स्ट्राइक करी है वर्कर ने, वर्कर फैक्ट्री के अंदर ही है और स्ट्राइक करके बैठे हुए हैं कि हम काम नहीं करेंगे, खाली बैठेंगे, हम आज कोई काम नहीं करेंगे, तो वो एबनॉर्मल आइडल टाइम के अंदर काउंट हो जाएगा। इसके बाद में हमारे पास कुछ स्टेटमेंट आते हैं, ये बिल्कुल मतलब खास रेलिवेंट नहीं है लेकिन पूछे जाते हैं कई बार। ग्रॉस वेजेज, नेट वेजेज और एम्प्लॉय कॉस्ट पर आवर निकालना। तो ग्रॉस वेजेज के अंदर हमारे पास क्या रहेगा, ग्रॉस वेजेज में हम निकालेंगे कि वर्कर की टोटल पेमेंट कितनी बन रही है नेट बिफोर एनी डिडक्शन।
तो इसके अंदर हम बेसिक डियरनेस अलाउंस जोड़ेंगे। डियरनेस अलाउंस हमेशा सैलरी का पार्ट होगा, बोनस निकालने के लिए, ओवर टाइम निकालने के लिए, किसी भी अदर पेमेंट को निकालने के लिए। तो बेसिक सैलरी और डियरनेस अलाउंस को जोड़कर ही सारी कैलकुलेशन होती है। तो पहले बेसिक और डीए जोड़ लेंगे, उसके बाद में कोई भी बोनस और कोई अलाउंस और कोई पेमेंट है वो जोड़ दी जाएगी। इसे कहते हैं ग्रॉस वेजेज। एक बार आप ग्रॉस वेजेज पे पहुंच गए, यहीं से गेम शुरू होता है नेट वेजेज का, नेट वेजेज और LABOUR COST का। तो सबसे पहले आप ग्रॉस वेजेज पे पहुंचेंगे कैसे? बेसिक प्लस डीए जोड़िए, उसके अलावा कोई और अलाउंस है, कोई अदर पेमेंट है, वो सारी की सारी चीजें जोड़ दीजिए। ठीक है जी, ये हमने यहाँ पर जोड़ दी। ओके, ग्रॉस वेजेज तक हम पहुंच गए। अब नेट वेजेज पर पहुंचना है तो यहां पर हम डिडक्शंस को माइनस करेंगे, जो जो डिडक्शंस हैं। तो डिडक्शंस में हमारे पास सबसे फेमस डिडक्शन रहती है employee contribution. Employees contribution, employee अपने पेंशन फंड में, प्रोविडेंट फंड में, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस में जो भी कंट्रीब्यूशन करता है, एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी है उसकी सैलरी में से उसे काटे और गवर्नमेंट के पास जमा करे। तो एम्प्लॉइज का कंट्रीब्यूशन पीएफ में, ईएसआई में वो माइनस होगा, ये पूछा जाता है। इसके अलावा टीडीएस भी काटा जाता है। अगर मान लीजिए एम्प्लॉय ने आपसे लोन लिया हुआ है तो लोन की जो ईएमआई है वो काट सकती है कंपनी, और कई सारी चीजें काट सकती है। वो क्वेश्चन आपको बताएगा क्या डिडक्शन करनी है। पर आज तक आईसीएआई ने सिर्फ एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन को ही पूछा है। इसके अलावा डिडक्शन में एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन है पीएफ, पेंशन फंड, ईएसआई, उसके अलावा टीडीएस, प्रोफेशनल टैक्स, कोई लोन की ईएमआई है, कोई और डिडक्शन है, वो भी माइनस होंगी। पर ये चारों आईसीएआई ने आज तक नहीं पूछी, सिर्फ एम्प्लॉइज का कंट्रीब्यूशन पूछा है। तो अगर आप ग्रॉस वेजेज तक पहुंचकर नेट वेजेज पर पहुंचना है तो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन माइनस कर दीजिए, और LABOUR COST पर पहुंचना है तो आप ऐड कर दीजिए एम्प्लॉयर का contribution, employers contribution to PF, ESI etcetera. तो जितना कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय का होता है उतना ही कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयर को भी करना पड़ता है। LABOUR COST पर पहुंचना है तो ग्रॉस वेजेज में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन को ऐड कर दीजिए, नेट वेजेज पे पहुंचना है तो एम्प्लॉइज कंट्रीब्यूशन को माइनस कर दीजिए। इसके बाद में जैसे आपके पास पूरी LABOUR COST आ गई, इसको आप डिवाइड करेंगे इफेक्टिव आवर्स से। इफेक्टिव आवर्स के अंदर आपके पास टोटल आवर्स आएंगे, टोटल आवर्स में से जो भी आपका नॉर्मल आइडल टाइम है वो हटाया जाएगा। कोई भी पेड लीव्स हैं वो पेड लीव्स इसमें से माइनस की जाएंगी।
और आपके पास इफेक्टिव आवर्स आ जाएंगे। फिर LABOUR COST PER HOUR आपके पास निकल आएगा, LABOUR COST PER HOUR। इसका क्वेश्चन आईसीएआई पूछता नहीं है कभी भी, इसलिए इस पर हम ज़्यादा जोर नहीं देते। इसका सिर्फ एक क्वेश्चन है फेमस जो आईसीएआई पूछता रहता है, वो फेमस क्वेश्चन मैं दिखा रहा हूँ आपको। एक ही क्वेश्चन है जो पूछा जाता है, उसके अलावा कोई क्वेश्चन LABOUR COST से रिलेटेड नहीं पूछता। BBQ 17, इस क्वेश्चन के अंदर ओवर टाइम भी है, इस क्वेश्चन के अंदर वेजेज की कैलकुलेशन भी है। Calculate the earning of A and B. Earning का मतलब होता है नेट वेजेज कितनी आपने कमाई, तो अर्निंग का मतलब net wages. Calculate the earning of A and B from the following particulars for a month and allocate the labour cost. दूसरी चीज LABOUR COST भी पूछ ली, तो इस क्वेश्चन में आपको अर्निंग भी निकालनी है और LABOUR COST भी निकालनी है। To each job X Y Z, दो वर्कर दे दिए ए और बी, इनकी बेसिक वेजेज दस हजार और सोलह हजार है, डियरनेस अलाउंस फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, तो आपका यहाँ पर पाँच हजार हो गया, यहाँ पर आठ हजार हो गया। कंट्रीब्यूशन टू पीएफ ब्रैकेट में लिखा है ऑन बेसिक वेजेज, अगर बेसिक वेजेज नहीं लिखा होगा तो बेसिक और डीए दोनों का जोड़ के निकालेंगे। अगर बेसिक वेजेज नहीं लिखा होगा तो LABOUR COST की हर कैलकुलेशन बेसिक और डीए जोड़ के की जाएगी। Contribution to ESI on basic wages, ये आठ और टू दो परसेंट बता दिया। ओवर टाइम दस घंटे की आए, ठीक है। Normal working hours for the month are 200, overtime is paid double the total of normal wages and DA. तो नॉर्मल वेजेज और डीए जितने भी निकलेंगे उसके डबल रेट से ओवर टाइम की पेमेंट होगी। हम यहाँ पर अपना रुकते हैं, एक लाइन और पढ़ लेते हैं। Employer contribution to ESI and provident fund are at equal rate, ये नहीं भी लिखा होगा तो हम ये मानेंगे एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन सेम रेट से होता है, ठीक है। अब जरा देखिए इनकी जैसे नेट वेजेज निकालनी है तो कैसे निकलेंगी। नेट वेजेज के लिए हम लोग ए और बी दो हो गए, ए बी, सबसे पहले इनकी जोड़ लेंगे बेसिक और डीए, तो ये आ गया जी बेसिक डियरनेस अलाउंस दस और सोलह, डियरनेस अलाउंस इनका आ गया फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, पाँच हजार और आठ हजार। बेसिक और डीए को जोड़ देंगे, बेसिक प्लस डीए, ठीक है जी। इसका हो गया पंद्रह हजार और इसका हो गया सोलह और आठ चौबीस हजार, ठीक है। इसके बाद में और कोई चीज नहीं दी हुई, फिर दिया हुआ है इनका कंट्रीब्यूशन और ओवर टाइम दिया हुआ है दस घंटे कराए ए ने, तो एक को दस घंटे की ओवर टाइम पेमेंट भी मिलेगी। क्वेश्चन ने कहा है नॉर्मल हमारे पास दो सौ घंटे हैं महीने में और ओवर टाइम की पेमेंट डबल रेट से करेंगे बेसिक और डियरनेस अलाउंस को जोड़कर, ठीक है। तो अब जो इसकी ओवर टाइम की पेमेंट आएगी बेसिक और डीए जोड़कर कितने हो गए, पंद्रह हजार रुपए। Normal working hours two hundred hours, ये नॉर्मल रेट आ जाएगा, तो पंद्रह हजार divide by two hundred hours, normal rate आ गया सेवेंटी फाइव पर आवर।
अब इसको देना है ओवर टाइम, तो ओवर टाइम इसने किया है दस घंटे, सेवेंटी फाइव का रेट है, इसको डबल रेट से मिलेगा, तो इसको पंद्रह सौ रुपये का ओवर टाइम मिल जाएगा। ठीक है जी, अब इसका ये जुड़ गया वेजेज, ओके, ये हो गई इसकी ग्रॉस वेजेज। अब ग्रॉस वेजेज में से इसका जो कंट्रीब्यूशन है वो हम माइनस कर देंगे, लेस एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन बोला है एम्प्लॉइज का प्रोविडेंट फंड और ईएसआई में आठ और दो परसेंट बेसिक वेजेज का बोला है दोनों, तो दस परसेंट ऑफ बेसिक एक साथ माइनस कर रहा हूं मैं। Employee contribution ten percent of basic, तो इसका जो टेन परसेंट है बेसिक का वो आ गया दो हज़ार, सॉरी एक हज़ार रुपये, और इसका जो है वो आ गया सोलह सौ रुपये। तो इनकी जो नेट वेजेज है या वर्कर्स की अर्निंग है वो हमारे पास आ गई सोलह पाँच सौ माइनस एक हज़ार, पंद्रह पाँच सौ, और ये आ गया चौबीस हज़ार माइनस सोलह सौ, ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड। ठीक है जी, तो ये पंद्रह पाँच सौ और ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड इन दोनों का निकल कर आ गया, ये निकाल लिया हमने। अब हमें निकालनी है दोनों की LABOUR COST। ठीक है जी, दोनों की LABOUR COST निकालते हैं। ये नेट वेजेज या अर्निंग हो गई, LABOUR COST निकालनी है तो सेम बेसिक डीए तक हम पहुंच गए, उसके बाद ओवर टाइम जोड़ा और ग्रॉस वेजेज तक हम लोग पहुंच गए। ग्रॉस वेजेज थी सोलह पाँच सौ और चौबीस हजार। तो आप लोग सीधे ग्रॉस वेजेज से स्टार्ट कर सकते हैं, ए और बी। एक बार हम ग्रॉस वेजेज निकाल चुके हैं सोलह पाँच सौ और चौबीस हजार। इसमें अब जोड़ दीजिए एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन, LABOUR COST पे पहुंचना है तो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन को ऐड कर दीजिए। दोनों का कंट्रीब्यूशन एक बराबर है, वो भी टेन परसेंट ऑफ बेसिक हो गया, इसका एक हजार और इसका सोलह सौ, तो इनकी LABOUR COST निकल कर आ गई, LABOUR COST सत्रह हजार पाँच सौ और पच्चीस हजार छह सौ। ठीक है, सत्रह पाँच सौ और पच्चीस छह सौ दोनों की LABOUR COST निकल कर आ जाएगी। इसके बाद में क्वेश्चन कह रहा है हमसे, the two workers were employed on job X Y Z in the following proportion. Worker A और बी ने चालीस परसेंट, तीस परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट, बीस परसेंट और तीस परसेंट काम किया है। ओवर टाइम जॉब वाई पर हुआ है, तो जो ओवर टाइम का खर्चा था पंद्रह सौ रुपये वो सिर्फ जॉब वाई पर जाएगा, बाकी खर्चा जो रेशो दिया हुआ है उस रेशो में बांट देंगे। अब जो एलोकेशन होगा कॉस्ट का, वो एलोकेशन इस तरह से होगा, जॉब एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड। सबसे पहले एम्प्लॉय ए, तो ए की जो अदर कॉस्ट है और एक ओवर टाइम है, दो तो पार्ट में हम लोग इसको तोड़ेंगे। ओवर टाइम तो वाई के ऊपर जाएगा, तो सत्रह हजार पाँच सौ में से पंद्रह सौ रुपये तो ओवर टाइम पे चले गए, बचे कितने, सोलह हजार रुपये। इस सोलह हजार रुपये जो बचे, ओवर टाइम तो वाई पे था, वो तो चला गया ओवर टाइम वाई के ऊपर, बाकी जो बचे फोर्टी थर्टी थर्टी के रेशो में बट जाएंगे। तो फोर्टी थर्टी थर्टी इस रेशो में आपके बट जाएंगे। सोलह हजार का forty percent, sixty four hundred, thirty percent, forty eight hundred और forty eight hundred. Over time सिर्फ वाई के ऊपर बांट दिया। अब बी की कॉस्ट आती है, बी की कॉस्ट है पच्चीस छः सौ, बी की कॉस्ट बटेगी फिफ्टी ट्वेंटी थर्टी के रेशो में, तो five is to two is to three के रेशो में बांट देंगे, five is to two is to three, ये हमारे पास इसके रेशो में बट जाएगी। पच्चीस छः सौ, five twelve eight hundred, twenty five one two zero और थर्टी सेवन सिक्स एट जीरो, इन्हें जोड़ेंगे, इनकी LABOUR COST निकल कर आ जाएगी कितनी कितनी इनकी बटी। ये हमारे पास एक ही क्वेश्चन है जो पूछा जाता है ग्रॉस वेजेज नेट वेजेस से, तो उस पर इतना ध्यान देने की जरूरत नहीं है। तो एक तो रोहन और हालसे हो गए, वो पूछा जाएगा आपसे। इसके बाद में दूसरी चीज जो LABOUR COST से पूछी जाती है, LABOUR COST में बहुत ज्यादा उलझने की जरूरत नहीं है, सिर्फ दो चीजें हैं, एक रोहन और हालसे और दूसरा है लेबर टर्नओवर जो एग्जाम में पूछा जाता है। लेबर टर्नओवर को ध्यान से देखना है, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है। तो एग्जाम में या तो आपको रोहन और हालसे मिलेगा या फिर लेबर टर्नओवर रेट मिलेंगे। तो लेबर टर्नओवर रेट को ध्यान से देखना है। लेबर टर्नओवर रेट को हम आराम से समझेंगे, देखिए किस तरह से चलेगा। देखिए हमारे पास कुछ ओपनिंग वर्कर्स होंगे, ओपनिंग वर्कर्स, जैसे मेरे पास ओपनिंग वर्कर्स हैं नाइन हंड्रेड, ठीक है, और क्लोजिंग वर्कर्स हैं मेरे पास किसी पीरियड के ग्यारह सौ, तो एवरेज वर्कर्स मेरे पास हो गए वन थाउजेंड, ठीक है जी। अब मेरे पास हुआ क्या होगा, मेरे पास कुछ वर्कर्स ने एंट्री की होगी, एंट्री को हम यहां पर बोलते हैं एक्सेशन, कि वर्कर्स आए, और कुछ वर्कर्स ने एग्जिट मारा होगा जिसको हम कहते हैं सेपरेशन। ओके, क्वेश्चन खुद बताएगा कितने वर्कर छोड़कर गए हैं, कितने वर्कर आए हैं, सारी कहानी खुद बताएगा। तो नाइन हंड्रेड ओपनिंग थे, मान लो मेरे पास तीन सौ वर्कर आए हैं, तो मेरे पास हो जाने चाहिए बारह सौ वर्कर, ग्यारह सौ हैं, इसका मतलब सौ वर्कर मेरे यहाँ से छोड़ के चले गए। अब देखिए नाइन हंड्रेड थे, थ्री हंड्रेड आए, बारह सौ हो गए, सौ वर्कर छोड़ के चले गए, ग्यारह सौ मेरे पास क्लोजिंग बच गए। ओके, ऑन एन एवरेज एक हजार वर्कर है।
अब ये जो एक्सेशन है ये कहा गया है ये दो तरीके से होता है। एक तो होता है रिप्लेसमेंट की वजह से। रिप्लेसमेंट का मतलब है जो वर्कर छोड़कर गए हैं उनकी सीट पर कोई तो आके बैठेगा। जैसे एक मैथ का टीचर छोड़ के गया है तो उसकी जगह पे कोई मैथ का टीचर आएगा, तो कितना रिप्लेसमेंट हो चुका है, तो मैंने मान लिया रिप्लेसमेंट 50 वर्कर का हुआ है। ओके जी। और दूसरा होता है न्यू एक्सेशन। न्यू एक्सेशन का मतलब होता है कि हमने कोई नई ब्रांच खोली है या बिजनेस में एक्सपेंशन किया है। तो जैसे मेरा एक स्कूल था, एक टीचर मैथ का छोड़ के गया, उसकी जगह पे दूसरा टीचर मैथ का आया, ये रिप्लेसमेंट है। और मैंने एक नया स्कूल खोला और वहां पे कुछ टीचर्स को रखा, तो वो न्यू एक्सेशन में आएगा। तो अगर आपने बिजनेस एक्सपेंशन की है, अपनी ब्रांचेज बढ़ाई हैं, उसकी वजह से एम्प्लॉय आए हैं, तो उसे हम बोलते हैं न्यू एक्सेशन। तो 250 वर्कर यहां पर आ गए। अब आपके पास ये सिनेरियो बनेगा। सबसे पहले आपको एवरेज वर्कर निकालने होंगे, 1000 आ गए। अब ये जो हमारे सामने सब कुछ लिखा हुआ है यही लेबर टर्नओवर रेट है। तो सबसे पहला रेट आता है सेपरेशन रेट। सेपरेशन रेट का फॉर्मूला है number of separation divided by average worker multiply by 100। तो 100 वर्कर छोड़ के गए हैं, ऑन एन एवरेज 1000 थे, तो 100 divide by 1000 multiply by 100, 10% separation rate हो गया। ओके, अब एक्सेशन रेट, तो नंबर ऑफ एक्सेशन यानी टोटल वर्कर कितने आए हैं 300, 1000 एवरेज थे, मल्टीप्लाई बाई 100, 30% एक्सेशन रेट हो गया। रिप्लेसमेंट रेट, कितने वर्कर रिप्लेस हुए हैं 50, एवरेज वर्कर 1000, 5% रिप्लेसमेंट है। और new accession rate, new access कितने हुए हैं वर्कर एक्सपेंशन की वजह से, divided by average worker multiply by 100, 2500 new accession है। तो यही सारे लेबर टर्नओवर रेट हैं। सेपरेशन रेट आपको एवरेज वर्कर से वर्कर सेपरेटेड का रेशियो निकालना है। एक्सेशन रेट आपको नंबर ऑफ एक्सेशन का एवरेज से रेट निकालना है। Replacement rate number of replacement का एवरेज से रेट निकालना है। और न्यू एक्सेशन रेट आपको जो नए वर्कर एक्सपेंशन की वजह से आए हैं उनका रेट निकालना है। इसमें एक बड़ी बात क्या है, अगर आपने कोई नई ब्रांच नहीं खोली, अगर आपने कोई नई ब्रांच नहीं खोली तो 50 वर्कर रिप्लेस हुए हैं तो 50 ही आए होंगे। तो अगर कोई नई ब्रांच नहीं खोली तो एक्सेशन और रिप्लेसमेंट एक बराबर हो जाते हैं। तो कई बार क्वेश्चन में एक्सेशन और रिप्लेसमेंट आपको एक बराबर मिलेंगे। ऐसा तब होगा जब आपने बिजनेस एक्सपेंशन ना की हो। ओके, अब ये सारे रेट निकालने के बाद में एक आता है फ्लक्स रेट। फ्लक्स का मतलब है टोटल फ्लक्चुएशन कितनी हुई है। तो इसको दो पार्ट में तोड़ा गया है। एक पार्ट कहता है कि फ्लक्चुएशन में हम सिर्फ एग्जिस्टिंग वर्कर को कंसीडर करेंगे, तो वो कहता है कि जितने वर्कर सेपरेशन में गए प्लस जो रिप्लेस होकर आए हम सिर्फ उन्हीं को लेंगे, divided by average workers. Okay.
दूसरा फ्लक्स रेट का फॉर्मूला कहता है कि जो वर्कर गए उन्हें लो, जो रिप्लेस होकर आए उन्हें लो, प्लस जो नए वर्कर आए हैं न्यू एक्सेशन उन्हें भी लो, डिवाइडेड बाई एवरेज वर्कर्स। तो फ्लक्स के दो फॉर्मूले हमारे पास रहते हैं, एक जो सेपरेशन और रिप्लेसमेंट को कंसीडर करता है और दूसरा जो सेपरेशन, रिप्लेसमेंट और न्यू एक्सेशन तीनों को कंसीडर करता है। ये हमारे पास जो हमारे को लेबर टर्नओवर रेट दिखेंगे, देखेगा। Separation method, number of separation out of average worker, replacement, number of replacement out of average worker, new accession, number of new joining out of average worker, accession, number of total joining out of average worker, average worker opening plus closing divide by two. और फ्लक्स के दो मेथड रहेंगे, सेपरेशन और रिप्लेसमेंट को कंसीडर करके सिर्फ, और सेपरेशन, रिप्लेसमेंट और न्यू ज्वाइनिंग तीनों को कंसीडर करके। तो रिप्लेसमेंट और न्यू ज्वाइनिंग को हम टोटल एक्सेशन भी बोल सकते हैं। तो सेपरेशन और टोटल एक्सेशन लो, यानी न्यू ज्वाइनिंग को भी कंसीडर करो एवरेज वर्कर के साथ। अब लेबर टर्नओवर रेट एग्जामिनर आपसे निकलवा लेगा, कई बार तो लेबर टर्नओवर रेट निकलवा के आपको छोड़ देगा, कई बार क्या करेगा वो कह देगा कि ये दो महीने का डेटा है हमारा, जैसे दो महीने का आ गया सेपरेशन रेट पांच परसेंट, अब वो आपसे कहेगा इसका इक्विवेलेंट या एनुलाइज बताओ। तो इक्विवेलेंट या एनुलाइज का मतलब होता है पूरे साल का रेट क्या होगा। तो दो महीने का अगर पांच परसेंट है, पांच परसेंट है दो महीने का, तो पूरे साल का कितना होगा, यानी बारह महीने का कितना होगा, तो ये आ जाएगा आपका थर्टी परसेंट, कि भाई हमारा थर्टी परसेंट हो गया। ओके, तो हमारे पास लेबर टर्नओवर रेट कई बार इक्विवेलेंट एनुअल टर्नओवर रेट मांगेगा तो उसे भी निकाल देंगे। तो एक क्वेश्चन इससे आता है और एक प्रॉफिट फोरगोन से आता है, प्रॉफिट फोरगोन अलग से बताऊंगा, पहले इसका देखते हैं लेबर टर्नओवर रेट के क्वेश्चन कैसे देखेंगे। ये देखिए B B Q eighteen, number of workers on payroll at the beginning of the month nine hundred, at the end of the month eleven hundred. तो हमारे एवरेज वर्कर कितने हो गए वन थाउजेंड। ठीक है, कह रहे हैं during the month ten worker left forty percent discharge, दस चले गए, चालीस को हमने निकाल दिया, हमें सिर्फ ये बताओ टोटल कितने गए, तो पचास वर्कर सेपरेशन में आ गए, पचास वर्कर चले गए। ठीक है, one fifty workers were recruited out of the twenty five workers recruited in the vacancies of those leaving. तो एक सौ पचास वर्कर हमने रिक्रूट किए हैं टोटल। ये हो गया हमारा एक्सेशन।
कह रहे हैं इसमें से 25 वर्कर उनकी जगह पर आए हैं जो छोड़कर चले गए, यानी 25 वर्कर रिप्लेसमेंट से हुए हैं, रिप्लेसमेंट हो गया 25 का। ओके, कह रहे हैं vacancies of those leaving while the rest were engage for an expansion scheme. बाकी के जो वर्कर हैं, तो 150 में से 25 तो रिप्लेस हुए, बचे 125, वो एक्सपेंशन की वजह से आए हैं, यानी ये न्यू एक्सेशन, न्यू ज्वाइनिंग है। ओके, तो हमारे पास अब चीजें क्या आ गई, 25 वर्कर रिप्लेसमेंट है, 50 सेपरेशन के हैं, एक्सेशन के 150 हैं और न्यू एक्सेशन के 125 हैं। क्वेश्चन ने कहा कि लेबर टर्नओवर रेट निकाल के बताओ, 10 नंबर में आए थे क्वेश्चन एग्जाम में। Separation 50 worker out of 1000 5%, replacement 25 worker out of 1000 2.5%, new accession 125 worker out of 1000 12.5, accession total 150 worker आए हैं आउट ऑफ 1000 15%। फ्लक्स के दो मेथड, फ्लक्स का पहला मेथड सेपरेशन और रिप्लेसमेंट को लो, तो 50 सेपरेट हुए, 25 रिप्लेस हुए, आउट ऑफ 1000 7.5%। और फ्लक्स का दूसरा मेथड नंबर ऑफ एक्सेशन और सेपरेशन ले लो, तो सेपरेट हुए थे 50, रिप्लेस और न्यू एक्सेशन दोनों मिलाकर 150 हैं, आउट ऑफ 1000 20% ले लो। 10 नंबर इस बात के क्वेश्चन में दिए थे। अब ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और स्टडी मॉड्यूल का क्वेश्चन है, इसके अंदर एग्जाम में आपको एक गलती मिल सकती है, उस गलती को आपको इग्नोर करना है। गलती क्या है वो गलती मैं आपको बता देता हूँ। वहां पर आप एग्जाम में शीट पे दिमाग मत लगाना, ये गलती के साथ बनाते हैं। देखो 900 वर्कर थे हमारे पास, आए कितने हैं 150, ठीक है, गए कितने हैं 50। अब बताइए कितने वर्कर क्लोजिंग होने चाहिए। 900 में 150 आए 1050, 50 छोड़ के चले गए 1000। तो ये क्लोजिंग वर्कर दे देते हैं 1100। तो आपको ये दिमाग नहीं लगाना क्लोजिंग मैच क्यों नहीं कर रहा। बेसिकली चक्कर क्या है, आईसीआई इतना दिमाग नहीं लगाता, वो तो ओपनिंग और क्लोजिंग इसलिए दे रहा है कि एवरेज 1000 बन जाएगा, वो एवरेज 1000 बनाने के लिए वो कैलकुलेशन नहीं कर रहे। इसी क्वेश्चन को ये ढंग से बना सकते थे, जैसे कि अगर ये इसी क्वेश्चन को कर देते कि भाई ओपनिंग 950 है और क्लोजिंग 1050 है, एवरेज तो अब भी 1000 हो जाते। अब जरा देखिए अब मैच कर जाता, 950 ओपनिंग है, 150 आ गए, 1200 हो गए, 1200 में से 50 छोड़ के चले गए, तब भी नहीं हुआ। हाँ 950 और 150 कितने हुए 1100, 1100 में से 50 छोड़ के चले गए, 1050 हो गए। ये क्वेश्चन ठीक बन गया कि भाई क्लोजिंग 1050, ओपनिंग 950, और सारे रेशो बिल्कुल ठीक रहते तब भी, क्योंकि एवरेज तो 1000 ही रहता आपका और ओपनिंग क्लोजिंग मैच हो जाता। पर वही वाली बात, क्वेश्चन हमसे तो बनवाते नहीं है, ये खुद ही बनाते हैं, तो अनसन बनाते रहते हैं और बच्चों को परेशान करते हैं। तो आपको ये कंफ्यूज नहीं होना कि ओपनिंग क्लोजिंग मैच क्यों नहीं हो रहा, ठीक है।
इसके बाद में हमारे पास बीबीक्यू 19 देखिए, ये बड़ा फेमस क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है, ध्यान से देखना इसको। RST company limited had computed labour turnover rate for the quarter ended 31st March 2017 as 20%, 10%, 5%. Under flux method, flux का है 20%, ठीक है, रिप्लेसमेंट का है 10%, ठीक है, और सेपरेशन का है 5%, ठीक है। अब देखिए इसमें भी एक एरर बताता हूं मैं आपको। ये क्या कह रहे हैं, रिप्लेसमेंट 10% है, सेपरेशन 5%, यानी अगर छोड़ के 50 गए हैं उनकी जगह पे 100 लोग आ गए, तो ये भी मैथमेटिकल रॉन्ग है। 50 मैथ के टीचर गए हैं तो उनकी जगह 50 ही आ सकते हैं, बाकी तो एक्सपेंशन में जाएंगे। लेकिन आपको इसको भी इग्नोर करना है, आपको बस मैथमेटिक्स पे जाना है कि अच्छा भी मैथ ऐसे चल रहा है। तो इन्होंने परसेंटेज दे दी, फ्लक्स की 20, रिप्लेसमेंट की 10 और सेपरेशन की 5। कह रहे हैं if the number of worker replaced during the quarter is 50, हमारे जो नंबर ऑफ वर्कर्स हैं जो रिप्लेस हुए हैं वो 50 हैं और रिप्लेसमेंट का रेट दे रखा है 10%। अब बताइए रिप्लेस हुए हैं 50 वर्कर, ओके, और रिप्लेसमेंट का रेट है 10%, यानी एवरेज का 10% रिप्लेस हुए हैं। क्या मैं कह सकता हूं ये 10% ऑफ एवरेज वर्कर है? 10% ऑफ एवरेज वर्कर्स रिप्लेस हुए हैं, 50 वर्कर रिप्लेसमेंट दे दिया। अब बताइए एवरेज वर्कर हमारे पास आ जाएगा, एवरेज वर्कर्स हमारे पास हो गए 500, ठीक है। तो एक तो हमें एवरेज वर्कर्स की जरूरत होती है, तो एवरेज वर्कर 500 वर्कर निकल कर आ गए, ओके। अब क्वेश्चन ने हमसे थर्ड पॉइंट में पूछा है एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स बताओ, वो हो गए जी 500। कह रहा है वर्कर्स रिक्रूटेड एंड ज्वाइन बताओ, वर्कर लेफ्ट एंड डिस्चार्ज बताओ। तो लेफ्ट एंड डिस्चार्ज में बता देता हूं, सेपरेशन 5% का हुआ है, तो 5% और 500 छोड़कर गए हैं, तो 25 वर्कर छोड़कर गए हैं, ठीक है जी, 25 वर्कर छोड़कर गए, 500 वर्कर एवरेज हैं। अब फर्स्ट पॉइंट में क्या पूछ रहा है, workers recruited and joined, worker recruited and joined कितने हैं, यानी टोटल वर्कर कितने आए हैं, यानी एक्सेशन कितना हुआ है, ठीक है। अब जरा देखिए, इन्होंने फ्लक्स मेथड दिया हुआ है 20%, flux 20% ऑफ एवरेज वर्कर है। फ्लक्स के अंदर क्या क्या आया होगा, फ्लक्स के अंदर टोटल एक्सेशन भी आया होगा और सेपरेशन भी आया होगा, equals to 20% of 500। Separation हमारे पास आ चुका है 25 वर्कर है, तो एक्सेशन प्लस 25 वर्कर, 20% ऑफ 500 आ गया 100। अब 25 सामने जाकर माइनस हो गए, तो एक्सेशन हमारे पास आ गया 75 वर्कर। इसका मतलब 75 वर्कर्स हमारे पास टोटल ज्वाइनिंग हुई होगी। तो ये परसेंटेज में देगा, इसको सोल्व करना होगा हमें, ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है, ओके। इसके बाद में हमारे पास आता है लास्ट क्वेश्चन लेबर का।
ये देखिएगा, statement of profit foregone on account of labour turnover. अब ये सिचुएशन क्या है, देखिए जब कोई वर्कर आता है या जाता है तो हमें क्या-क्या कॉस्ट बियर करनी पड़ती है। Cost in case of labour turnover. Labour turnover का मतलब है वर्कर आ रहे हैं या फिर वर्कर जा रहे हैं। तो देखिए वर्कर जब आता है एंट्री और वर्कर जब जाता है एग्जिट, तो हमारे क्या-क्या खर्चे होते हैं। जब वर्कर जाता है तो हमें उसे सेटलमेंट के पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। वर्कर जब आता है तो पहले रिक्रूटमेंट होता है। रिक्रूटमेंट के अंदर हम लोग कई सारे एम्प्लॉइज को लेते हैं जिनको हम प्रोविजन पीरियड पर रखते हैं, उसको बोलते हैं प्रोविजन पीरियड है। सिलेक्शन किया, फिर ट्रेनिंग करवाई, तो हमारे पास रिक्रूटमेंट का खर्चा, सिलेक्शन का खर्चा, ट्रेनिंग का खर्चा, ये तीन रहते हैं। रिक्रूटमेंट को आप ऐसे भी कह सकते हो कि जैसे आपने नौकरी डॉट कॉम को या फिर आपने एक होटल किराए पे लिया, होटल के अंदर आपने एम्प्लॉइज को बुलवाया रिक्रूटमेंट के लिए, तो आपने एडवर्टीजमेंट किया होगा, नौकरी डॉट कॉम को पैसे दिए होंगे, इन सबको दिए होंगे, रिक्रूटमेंट का खर्चा है। सिलेक्शन का खर्चा है इंटरव्यूअर का खर्चा, जो इंटरव्यूअर को आप पैसे दोगे कि भाई सिलेक्शन आप करो, और फिर ट्रेनिंग का खर्चा है इनको ट्रेन करने का। तो जब वर्कर आता है तो रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन और ट्रेनिंग का खर्चा होता है, और जब एग्जिट मारता है तो सेटलमेंट का खर्चा होता है। तो आपको आईसीएआई ये चारों खर्चे लिख कर दे देगा। तो हमारे पास सेटलमेंट, रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन और ट्रेनिंग का खर्चा लिखा हुआ मिलेगा। लेकिन एक चीज आपको और लेबर टर्नओवर से नुकसान होता है जो आपको निकालना पड़ेगा, वो क्या नुकसान होता है जरा देखिए। देखो होता क्या है, जब वर्कर आपका एग्जिट करता है, मान लो एग्जिट करके गया 1 जनवरी 2024 में, ठीक है, वर्कर चला गया। अब उसी दिन तो वर्कर मिल नहीं जाएगा, उसकी जगह पे जो रिप्लेस होकर वर्कर मिला वो आपको मिला 1 फरवरी 2024 में। तो बताइए एक महीने का टाइम लग गया, 1 मंथ का आपका टाइम लग गया वर्कर को रिक्रूट करने में। इसे हम कहते हैं delay in filling the vacancy, delay in filling the vacancies. Okay, तो होता क्या है, जब एक महीने का टाइम लग गया वैकेंसी फिल करने में, तो जो पुराना वर्कर गया था और नया वर्कर आया है, उस बीच के पीरियड में आपकी मशीनें खाली पड़ी रही होंगी क्योंकि कोई वर्कर नहीं है, तो मशीनों पर कोई काम नहीं हुआ होगा। तो अगर इसी टाइम पर मशीनों पर काम होता तो वो कितना कमाई दे सकती थी। मान लो इस एक महीने में मशीन हमें चालीस हजार रुपए कमा के दे सकती थी कि हम उस पर कोई प्रोडक्ट बनाते, वो बिकता, चालीस हजार की प्रॉफिट आ जाता। तो वो चालीस हजार का आपका नुकसान हो गया क्योंकि आपकी उस मशीन पर कोई वर्कर था ही नहीं। दूसरा, जब वर्कर आ जाता है तो वो एक्सपर्ट नहीं होता, उसका चलता है ट्रेनिंग पीरियड।
वो काम को सीखता है, उसकी एफिशिएंसी हाई नहीं होती। मान लो 15 फरवरी तक ट्रेनिंग चल रही है इसकी, फिर ये काम सीख गया, तो जब तक ट्रेनिंग पीरियड चलता है उस पीरियड में इसकी एफिशिएंसी डाउन होती है। तो एफिशिएंसी डाउन होने की वजह से आपका नुकसान होता है। तो ये एफिशिएंसी डाउन होने की वजह से और delay in filling the vacancy की वजह से भी हमें नुकसान होता है। तो टोटल 6 नुकसान मिलेंगे आपको, recruitment, selection, training, settlement plus delay in filling the vacancy और अनप्रोडक्टिव ट्रेनिंग आवर्स। ये आपका नुकसान होने वाला है। सिर्फ दो नुकसान आपको निकालने हैं, बाकी चारों नुकसान क्वेश्चन देगा। क्वेश्चन कैसा मिलेगा ये देखिए, क्वेश्चन मिलेगा आपको इस तरीके से, the management of company are worried about their increasing labour turnover in factory and before analysing the cause the and taking remedial step they want to have an idea of the profit foregone as a result of labour turnover in last year. Labour turnover की वजह से कितना नुकसान हुआ वो जानना चाहते हैं। यहां पर देखिए सेटलमेंट, सिलेक्शन, रिक्रूटमेंट और ट्रेनिंग का खर्चा तो इन्होंने सीधे दे दिया आपको, ठीक है। तो सेटलमेंट, रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन और ट्रेनिंग का खर्चा यहां पर हम सीधे उठाकर लिख लेंगे। ये देखिए ये खर्चा आ गया हमारे पास, ये चारों खर्चे आपको दिए जाएंगे। अब कहानी सुनाएगा, कहानी ध्यान से पढ़ना। देखिएगा कह रहे हैं लास्ट ईयर की सेल 83,03,300 थी, पीवी रेशो 20% था। तो बताइए आपका कंट्रीब्यूशन कितना था पिछले साल, 83,03,300 और पीवी रेशो है आपका 20%। ओके, 83,03,300 मल्टीप्लाई 20%, 16,60,660 का आपने पिछले साल कंट्रीब्यूशन कमाया है। ओके, अब जरा ध्यान से देखना, इस लाइन के अंदर सब कुछ छुपा हुआ है। अब आगे जो लाइन आने वाली है, total number of actual hours worked by direct labour force 4,45,000। Labour ने 4,45,000 आवर्स एक्चुअल में काम किया है। Okay, delay by the personnel department in filling the vacancy due to labour turnover 1 lakh potential productive hours were lost. 1 lakh घंटे हमारे वैकेंसी फिल करने में लॉस हो गए, तो 1 लाख घंटे का तो सीधा नुकसान हुआ है आपका। 1 लाख घंटे मशीनों पर कोई था ही नहीं। ओके, फिर कह रहे हैं जो एक्चुअल डायरेक्ट लेबर आवर्स हैं, एक्चुअल डायरेक्ट लेबर आवर्स हैं 445। कह रहे हैं जो एक्चुअल डायरेक्ट लेबर आवर्स हैं उसमें 30,000 आवर्स ट्रेनिंग पीरियड के जुड़े हुए हैं, जिसमें से आधा टाइम अनप्रोडक्टिव था। कह रहे हैं 30,000 घंटे में से आधा टाइम अनप्रोडक्टिव था। अब जरा ये देखिए, 4,45,000 आवर्स काम हुआ है। ओके, इसमें से तीस हजार घंटे काम किया है ट्रेनिंग पीरियड में और बचा हुआ चार लाख पंद्रह हजार घंटे नॉर्मल काम है, तो नॉर्मल काम तो ठीक हुआ होगा। इस तीस हजार घंटे में आधा टाइम तो प्रोडक्टिव है, ठीक काम हुआ है, लेकिन आधा टाइम अनप्रोडक्टिव है, ये बेकार है, इसमें काम नहीं हुआ। तो अब आप ये बताइए इफेक्टिवली काम कितने घंटे हुआ लास्ट ईयर? Four lakh fifteen thousand hours और fifteen thousand, four lakh thirty thousand hours effectively last year काम हुआ है, जिसमें आपने सिक्सटीन लाख सिक्सटी थाउजेंड का कंट्रीब्यूशन कमा लिया। तो हम यहाँ पर इफेक्टिव आवर्स से डिवाइड करते हैं कि four lakh thirty thousand hours आपके इफेक्टिव थे, जिसमें sixteen sixty six six zero आपने कंट्रीब्यूशन कमाया, तो एक घंटे का थ्री पॉइंट एट सिक्स टू आप कमाते हो। तो अगर एक घंटे इफेक्टिवली काम करोगे तो थ्री पॉइंट एट सिक्स टू का कंट्रीब्यूशन आप कमा सकते हो। ओके, फिर से बता रहा हूँ, four lakh forty five thousand hours काम हुआ, जिसमें से फिफ्टीन थाउजेंड आवर्स आपके ट्रेनिंग के सही थे और बाकी के चार लाख पंद्रह हजार घंटे सही थे, पंद्रह हजार घंटे अनप्रोडक्टिव थे। तो four lakh thirty thousand hours काम करके सिक्सटीन लाख सिक्सटी थाउजेंड का कंट्रीब्यूशन कमाया, तो एक घंटे के तीन रुपये छियासी पैसे आप कमाते हो। अब बताइए लेबर टर्नओवर की वजह से आपको कितना नुकसान हुआ? पंद्रह हजार घंटे तो ट्रेनिंग वाले बर्बाद हुए और एक लाख घंटे वैकेंसी फिल करने में बर्बाद हुए, तो एक लाख पंद्रह हजार घंटे का आपको नुकसान हुआ है, एक लाख पंद्रह हजार घंटे का, जिस पर three point eight six two per hour आप कमा सकते थे। तो एक लाख पंद्रह हजार घंटे मल्टीप्लाई बाई three point eight six two, आप four lakh forty four thousand one hundred thirty कमा सकते थे, जो आप कमा नहीं पाए। तो टोटल लॉस में हम क्या करेंगे, ये चारों खर्चे जोड़ेंगे और ये जो आपका नुकसान हुआ है घंटों का कंट्रीब्यूशन पर ये जोड़ेंगे, ये टोटल नुकसान हो गया। ये लेबर चैप्टर हमारा खत्म हो गया। ओके जी, बच्चे कह रहे हैं कि सर एफ एम एंड कॉस्ट के बूस्टर को दो से तीन बार करना पड़ेगा। यस, मजा आ जाएगा दो तीन बार कर लोगे तो। और ये ओवरहेड कल ले लो सर, आज क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे। एक बच्चा डाले जा रहा है, उदित कह रहा है लेट हो जाएगा ओवरहेड करते करते। ओके हाँ, तो ओवरहेड कल मॉर्निंग कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हमारे तो कल दी एंड है, कल हम लोग खत्म कर लेंगे। तो ओवरहेड हम लोग कल करते हैं, आज मटेरियल और एम्प्लॉय कॉस्ट खत्म हो गया। अब कल हम लोग दो सेशन लगाएंगे छोटे छोटे, मतलब एक में हम करेंगे, मैं आपको बता दूं कल हम लोग क्या करने वाले हैं। ओवरहेड तो आज रह गया, कोई बात नहीं। कल हम एक तो ओवरहेड करेंगे, जॉब एंड बैच करेंगे, joint and by product, cost accounting system और रिकॉन्सिलेशन। तो हम तीन चैप्टर एक साथ कर लेंगे, दो चैप्टर एक साथ कर लेंगे, थोड़े थोड़े ब्रेक पर कल दो सेशन लगाकर खत्म कर देंगे। तो कल हमारा पूरा COSTING का बूस्टर खत्म हो जाएगा। इसके क्वेश्चन करके आइएगा। और जो हम कल करने वाले हैं ओवरहेड इंपॉर्टेंट है उसमें, जॉब एंड बैच नॉर्मल है, और आपका जॉइंट एंड बाई प्रोडक्ट भी मीडियम है, कभी आता है कभी नहीं। कॉस्ट अकाउंटिंग और रिकॉन्सिलेशन भी मीडियम है। तो मेन इंपॉर्टेंट हो गया, कल ओवरहेड इंपॉर्टेंट बचा है, उसके अलावा बाकी सब छोटे छोटे आधे आधे घंटे में सारे निपट जाएंगे। तो हम लोग मिलते हैं कल, कल सुबह वही आपका दस बजे का जो टाइम है, कल सुबह दस बजे ओवरहेड से शुरुआत करेंगे। ओके जी, सभी को टाटा बाय बाय।